हेलो स्टूडेंट्स, मैं Navratan Jangid, team chemistry, team CLC। स्वागत है आपका CLC के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर, यूट्यूब चैनल पर। यूट्यूब चैनल अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म का एक छोटा हिस्सा है, लेकिन इसमें कंटेंट बहुत सारा है, ठीक है ना। जो भी NEET की तैयारी कर रहा है, JEE की तैयारी कर रहा है, उस स्टूडेंट के लिए तो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। अगर आप इससे नहीं जुड़े हुए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहेंगे। हर दिन इसके वीडियो सॉल्यूशंस वगैरह, पुराना कुछ ना कुछ मैटर इस पे आता रहता है, ठीक है ना। अभी अगर अपन बात करें DCM Test Series जो NEET के लिए चल रही है, टोटल 48 पेपर अपने थे, उसमें फोर्टी फोर्थ पेपर का अपन आज सॉल्यूशन अपन डिस्कस करने जा रहे हैं। ठीक इसी प्रकार से आईआईटी के लिए भी DCM Test Series के सॉल्यूशंस यहाँ पर अवेलेबल है, प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स के क्वेश्चंस भी यहाँ पर अवेलेबल है। तो काफी सारा कंटेंट यहाँ पर है स्टूडेंट्स, आप इन सबको देखकर अगर आप NEET और आईआईटी की आप तैयारी कर रहे हैं तो ऑब्वियसली आपके काफी हेल्पफुल ये साबित हो रहा होगा, ठीक है ना। आज अपन DCM Test Series का फोर्टी फोर्थ जो पेपर है उसको अपन डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है ना। पेपर के अंदर डीएफ ब्लॉक, Metallurgy और Hydrogen, ये तीन चैप्टर अपने कवर किए गए हैं। सारा पेपर एनसीईआरटी बेस्ड था और उम्मीद आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। और जिस टाइप के क्वेश्चन आपके यहाँ पेपर में आए हैं, इसी टाइप के क्वेश्चन जो है वो NEET में पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तीनों चैप्टर जो है वो एनसीईआरटी बेस्ड ही एक प्रकार से NEET के अंदर पूछे जाते हैं। चलिए अपन डिस्कस करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर वन से, ठीक है ना। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं the number of unpaired electron in Cr plus will be, ठीक है ना। इसके अंदर सबसे पहली बात तो ये कि क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पूछा है तो एटॉमिक नंबर अपन जानते हैं कितना होगा, 24। इसका स्पेशल कॉन्फ़िगरेशन है, इसके अंदर argon three D five four S one, ठीक है ना, ये कॉन्फ़िगरेशन है। होता क्या है कि फोर एस और थ्री डी के बीच में एनर्जी डिफरेंस कम होने के कारण एस वाला एक इलेक्ट्रॉन जो है वो इधर शिफ्ट हो जाता है और इसी कॉन्फ़िगरेशन में क्रोमियम जो है मैक्सिमम स्टेबल होता है। अगर अपन थ्री डी सीरीज की बात करें तो एक कॉपर भी ऐसा है जिसके कॉन्फ़िगरेशन भी इस टाइप से गड़बड़ होगा, आर्गन और यहाँ पर थ्री डी नाइन की जगह पर क्या होगा, थ्री डी टेन और फोर एस वन। तो आप क्रोमियम और कॉपर का कॉन्फ़िगरेशन स्पेशली ध्यान रखें। अपना यहाँ पर डिजायर्ड क्वेश्चन कौन सा है क्रोमियम के लिए, तो यहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन टोटल कितने होंगे, अपन जानते हैं कि डी में पांच ऑर्बिटल है, पांचों में एक एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है ना, पांचों में कितने इलेक्ट्रॉन है, एक एक इलेक्ट्रॉन है। तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन डी से अपने को पांच मिल गए और फोर एस के अंदर अपने पास एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो total number of unpaired electron कितने आ गए बोलो अपने पास, टोटल सिक्स आ गए। बात क्लियर है क्या? तो आंसर आपका इसमें कितने जाएगा बोलो, क्रोमियम प्लस में number of unpaired electron are six, तो आंसर आपका गया कौन सा इसके अंदर, फोर्थ। बात क्लियर है स्टूडेंट्स? अब अपन आगे अपन बात करते हैं, चलो ठीक है ना। अब अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड के बारे में। सेकंड क्वेश्चन में ये बोला है अपने को कि संक्रमण धातु जो कि हरा यौगिक प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था में और पीला यौगिक प्लस सिक्स ऑक्सीकरण अवस्था में शो करता है, ऐसा ट्रांजिशन मेटल जो प्लस सिक्स के अंदर तो किस टाइप का कलर शो करता है, है ना, ग्रीन, और प्लस सिक्स के अंदर कौन सा, प्लस सिक्स के अंदर अपने पास येलो ऑरेंज। तो आप इसमें आप एक चीज ध्यान रखना कि इसके अंदर अपने को बात करें तो क्रोमियम ऐसा है, क्रोमियम प्लस थ्री के अंदर जो कंपाउंड बनाता है वो कैसा बनाता है, ग्रीन। और अगर क्रोमियम प्लस सिक्स की अगर अपन बात करें तो क्रोमियम प्लस सिक्स के अंदर आपको पता है कि C R O four minus two जिसका नाम क्या है, क्रोमेट, और C R two O seven minus two, ठीक है ना, इसमें भी क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सा है, प्लस सिक्स, और यहां पर भी क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सा है, प्लस सिक्स। इसको अपन बोलेंगे क्या, क्रोमेट, इसको अपन क्या बोलेंगे, क्रोमेट। ये तो अपने पास है क्रोमेट, और ये कौन सा है, डाइक्रोमेट, डाइक्रोमेट। तो स्टूडेंट्स आपको पता है कि क्रोमेट का कलर कैसा होता है, येलो, और डाइक्रोमेट का कलर कैसा होता है, ऑरेंज रेड। तो प्लस सिक्स के अंदर जो येलो ऑरेंज टाइप का कंपाउंड बनाएगा तो आंसर अपना कौन सा जाएगा बोलो, यहाँ पर क्रोमियम आपका आंसर जाएगा। एक खास बात और है स्टूडेंट्स कि यहाँ पर जब क्रोमेट और डाइक्रोमेट बनते हैं ये इक्विलिब्रियम में होते हैं, ठीक है ना। ये तो आपने जैसे लिख दिया मैंने C R O four minus two और ये लिख दिया मैंने C R two O seven minus two, ये दोनों इक्विलिब्रियम में होते हैं। जब आप H plus की कंसंट्रेशन बढ़ाते हो या पीएच का मान सात से कम है तब तो ये क्रोमेट जो है वो किस में कन्वर्ट होता है, डाइक्रोमेट में। और अगर आप OH माइनस की कंसंट्रेशन बढ़ाते हो तो यहाँ पर डाइक्रोमेट जो किस में कलर होता है, कन्वर्ट होता है क्रोमेट के अंदर। इसका कलर येलो है और इसका कलर कौन सा है, ऑरेंज रेड। और दोनों के अंदर ही दोनों के अंदर ही क्रोमियम कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर है, प्लस सिक्स के अंदर। दोनों ही एक प्रकार से ऑक्सीडाइजिंग नेचर यहाँ पर शो करेंगे क्योंकि अपनी हायर ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर है। बात क्लियर है क्या? तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था डाइक्रोमेट से, जिसमें आपको ये अदर इंफॉर्मेशन भी मिल रही है कि क्रोमेट और डाइक्रोमेट जो है वो एक प्रकार से इक्विलिब्रियम के अंदर रहते हैं, और ये इक्विलिब्रियम किस पर एक किससे अफेक्ट होता है, पीएच से अफेक्ट होता है। बात क्लियर है? तो प्लस थ्री के अंदर क्रोमियम ऐसा ट्रांजिशन मेटल है जो ग्रीन कलर का कंपाउंड बनाता है और प्लस सिक्स के अंदर वो ऑरेंज रेड या फिर येलो कलर का कंपाउंड बनाता है। चलो स्टूडेंट्स अब अपन बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर थ्री।
Which of the following element has maximum density? तो डी ब्लॉक की जो मेटल्स होती है काफी डेंस होती है, ठीक है ना। और डेंसिटी की अगर अपन बात करें तो ये काफी इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन है। अगर ओस्मियम आंसर दे रहा है तो अपना अपन आंसर टिक करेंगे कौन सा, ओस्मियम। अगर इरिडियम दिया हुआ होता है तो ओस्मियम और इरिडियम दोनों ही इस टाइप के हैं जिनकी डेंसिटी का मान काफी ज्यादा होता है, ओस्मियम और इरिडियम। यहाँ पर 22.57 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब और इरिडियम की अगर अपन थोड़ा ही डिफरेंस होता है 61 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है ना। तो डी ब्लॉक के अंदर सबसे ज्यादा डेंसिटी इन मेटल्स की होती है। जनरली इन दोनों में से कोई एक ऑप्शन आपके सामने होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ओस्मियम आपका आंसर दे रखा है तो अपन ओस्मियम को टिक करेंगे। बात क्लियर है क्या? एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि मरकरी जो है, मरकरी का भी आप डेंसिटी अगर आप याद रहती है तो बहुत अच्छी बात है। मरकरी की डेंसिटी जो है वो कितनी होगी, 13.6 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। और एक क्वेश्चन डेंसिटी से डी ब्लॉक में यह भी आता है कि एटॉमिक नंबर 72, एटॉमिक नंबर 72 और 72 से ज्यादा, 72 या 72 से ज्यादा वाले जो भी मेटल्स हैं, जो भी मेटल्स हैं उन सब की डेंसिटी एक प्रकार से क्या होगी, ये मेटल जो है वो मरकरी के अंदर डूब जाते हैं। मतलब 72 एटॉमिक नंबर से ज्यादा वाले जो हैवी मेटल्स हैं उनकी डेंसिटी 13.6 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब से क्या होती है, ज्यादा। तो these metal will sink in mercury, ठीक है ना। इस पॉइंट पर बेस्ट कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो अपना आंसर यहां पर क्या जाएगा स्टूडेंट्स, आंसर जाएगा अपना कौन सा, थर्ड, ऑस्मियम। बात क्लियर है? तो सबसे ज्यादा डेंसिटी आपको अगर एलिमेंट का पूछा तो आपका आंसर जाएगा कौन, ऑस्मियम। अगर ये क्वेश्चन होता है कि कौन सी मेटल जो है वो मरकरी के अंदर सिंक कर जाएगी, तो अपन इस कंसेप्ट पे अपन क्वेश्चन कर सकते थे कि एटॉमिक नंबर 72 या इससे ज्यादा वाले जो एलिमेंट्स हैं वो मरकरी में सिंक कर जाते हैं। चलो स्टूडेंट्स अपन नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है ये वाला, transition element exhibit variable valencies because they release electron from the following orbit. संक्रमण तत्व परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करते हैं, इसका कारण क्या है, ठीक है ना। तो परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था का मतलब हो गया एक से अधिक प्रकार की ऑक्सीकरण अवस्थाएं प्रदर्शित करना। अपन जानते हैं कि डी ब्लॉक वाले वाले जो एलिमेंट्स हैं वो एक से ज्यादा ऑक्सीकरण अवस्थाएं प्रदर्शित करते हैं, ठीक उसी प्रकार से पी ब्लॉक के अंदर भी एक से अधिक प्रकार की ऑक्सीकरण अवस्थाएं वहां पर देखने को मिलती है। लेकिन पी ब्लॉक की जो क्रमागत ऑक्सीकरण अवस्थाएं हैं उसमें अंतर कितने का होगा, दो का। और डी ब्लॉक की जो क्रमागत ऑक्सीकरण अवस्था होगी उसमें अंतर कितने का होता है, एक का। डी है ना, पी ब्लॉक के अंदर जो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट है उसमें स्पेशली अपन बात करते हैं इनर्ट पेयर इफेक्ट से चीजों को अपन समझते हैं। और डी ब्लॉक के अंदर वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करने का कारण क्या है यहाँ पर, जैसे डी ब्लॉक के अंदर N minus one D और एनएस, ये दो सबसेल अपन जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में अपन शो करते हैं। तो होता क्या है, इनकी एनर्जी के बीच में डिफरेंस, ठीक है ना, energy gap, energy gap between NS and N minus one D subshell is very less, और ये काफी लेस होने के कारण एन माइनस वन है ना, एन एस के साथ साथ एन माइनस वन डी के अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन भी बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर लेते हैं। तो आपका आंसर यहाँ पर कौन सा जाएगा, ठीक है ना, transition element exhibit variable valency, तो वेरिएबल है ना, तो एनएस ऑर्बिट और एन माइनस वन डी है ना, इस इन दोनों के इलेक्ट्रॉन जो है वो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करते हैं। और क्यों कर लेते हैं एन माइनस वन डी के भी, क्योंकि एनएस और एन माइनस वन डी के अंदर सबसेल के बीच का एनर्जी डिफरेंस क्या होता है, काफी कम। तो आंसर कौन सा होगा इसमें बोलो, थर्ड। चलो जी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के बारे में बात कर रहे हैं कि संक्रमण तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है क्योंकि उनके गुण होते हैं। Transition element are named transition element because their characters are, ठीक है ना। तो देखो संक्रमण तत्वों को बेसिकली एक जनरल सी बात अपन करते हैं, ठीक है ना। जब देखो एक रिएक्टेंट कन्वर्ट होता है प्रोडक्ट के अंदर, तो यहां पर अपन एक ट्रांजिशन स्टेट की बात करते हैं जो कि काफी कम स्टेबल होती है, ट्रांजिशन स्टेट, या इसको अपन इंटरमीडिएट भी अपन कह सकते हैं। बात क्लियर है क्या? तो दो के बीच की अवस्था के लिए अपन ट्रांजिशन वर्ड काम में लेते हैं। तो होता क्या, पीरियोडिक टेबल के अंदर ये इस साइड में अपना कौन सा है, एस ब्लॉक, और इस साइड में कौन सा है, पी ब्लॉक, और बीच में कौन है, डी ब्लॉक। तो डी ब्लॉक को अपन ट्रांजिशन एलिमेंट्स भी अपन कह सकते हैं। बेसिकली ये पोजीशन वाइज तो एस और पी के बीच में है ही है, साथ में अपन ये भी कह सकते हैं कि ये प्रॉपर्टीज के मामले में भी एस और पी के इंटरमीडिएट होते हैं। इस बात को स्टूडेंट्स आप कैसे समझोगे, लेफ्ट टू राइट जाने पर जैसे मेटेलिक कैरेक्टर जो है वो डिक्रीज होते हैं, तो एस ब्लॉक वालों में मेटेलिक कैरेक्टर ज्यादा, इधर पी ब्लॉक वालों में कम, और डी ब्लॉक वाले क्या होंगे, इंटरमीडिएट। आप जैसे आईपी की बात करो तो आईपी लेफ्ट टू राइट जाने पर इंक्रीज होता है जनरली, ठीक है ना। तो आईपी आपको पता है एस ब्लॉक वाली साइड में आईपी कम होगा, इधर आईपी ज्यादा होगा, तो ये इंटरमीडिएट। कहने का मतलब हुआ कि डी ब्लॉक वाले जो एलिमेंट है जिनको अपन ट्रांजिशन एलिमेंट बोल रहे हैं, ये एस और पी ब्लॉक के तत्वों के मध्य होते हैं और उनके गुण जो हैं वो भी है ना एस और पी के गुणों के मध्यवर्ती होंगे। तो आपका आंसर क्या जाएगा बोलो, इसमें आंसर जाएगा अपना संक्रमण तत्वों को संक्रमण तो इसलिए कहते हैं क्योंकि उनके गुण जो है वो एस तथा पी ब्लॉक के तत्वों के मध्य होते हैं। और इस बेस पर अगर अपन सारे ही तत्वों को, अगर अपन सारे तत्वों को अगर ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं इस बेस पर, तो फिर सारे तत्वों को अपन दो भागों में बांट सकते हैं। और वो दोनों भाग कौन कौन से हैं बोलो, एक तो typical transition element, typical transition element और non typical transition element. Typical transition element तो वो होंगे जो डी ब्लॉक की कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज को शो करते हैं। इसमें आपका group number, group number three to eleven, ठीक है ना। और नॉन टिपिकल ट्रांजिशन एलिमेंट वो होंगे जो कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज को शो नहीं करते, इसमें specially group third, third B और इसके अलावा कौन सा होगा, लास्ट वाला ग्रुप डी ब्लॉक का कौन सा, क्योंकि इसमें भी सर्टेन ऑक्सीडेशन स्टेट होगी, वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं होती। और यहाँ पर भी कोई सर्टेन ऑक्सीडेशन स्टेट होगी, कौन सी, प्लस टू। और यहाँ पर अनपेड इलेक्ट्रॉन यहाँ पर भी जीरो होगा और यहाँ पर भी जीरो, तो ये भी क्या होंगे, डायमैग्नेटिक होंगे, जबकि कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी क्या है, पैरामैग्नेटिज्म शो करना, ठीक है ना। तो बात यह है कि एस और पी ब्लॉक के मध्य पोजीशन वाइज भी होते हैं और प्रॉपर्टीज के मामले में भी डी ब्लॉक के तत्व है, है ना, एस और पी के मध्य होते हैं। चलो स्टूडेंट्स, तो अपन नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है ना, which ion has maximum magnetic moment, ठीक है ना। तो मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो अपन पता करते हैं स्पिन ओनली फॉर्मूले से, स्पिन ओनली फॉर्मूले से। अब स्पिन ओनली फॉर्मूला कौन सा होता है, under root N N plus two Bohr magneton के अंदर ये आंसर आएगा। आप जानते हो यहाँ पर एन जो है वो क्या है, unpaired electron, unpaired number of unpaired electron. और खास बात ये, अगर अनपेड इलेक्ट्रॉन जो है वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, या फिर अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो है। आप जानते हो कि अनपेड इलेक्ट्रॉन वन कब आएगा, जब डी वन कॉन्फ़िगरेशन होगा या डी नाइन कॉन्फ़िगरेशन होगा, है ना। अनपेड इलेक्ट्रॉन टू कब आएगा, जब डी टू कॉन्फ़िगरेशन या फिर डी एट होगा, डी थ्री या फिर डी एस डी सेवन, है ना। और यहाँ पर डी फोर और डी सिक्स, और अगर डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन तो अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, पाँच। तो यहाँ पर मैग्नेटिक मोमेंट की वैल्यू कितनी आती है बोलो, मैग्नेटिक मोमेंट की वैल्यू यहाँ पर आती है वन पॉइंट सेवन थ्री, यहाँ पर टू पॉइंट एट थ्री, यहाँ पर थ्री पॉइंट एट सेवन, यहाँ पर फोर पॉइंट नाइन जीरो और यहाँ पर five point nine zero nine two और यहाँ पर जीरो। ये सब वैल्यू बोर मैग्नेटॉन के अंदर आ रही है। तो स्टूडेंट्स आपको एक बात समझ में आ गई होगी कि यहाँ से लेकर यहाँ अगर अपन नीचे जाते हैं, अनपेड इलेक्ट्रॉन बढ़ते हैं तो पैरामैग्नेटिज्म भी बढ़ेगी, है ना, मैग्नेटिक मोमेंट भी बढ़ रहा है। और इस केस के अंदर अपने पास जीरो, तो ये तो डायमैग्नेटिक होंगे और ये क्या होंगे बोलो, पैरामैग्नेटिक। तो पैरामैग्नेटिक और पैरामैग्नेटिज्म भी नीचे अनपेड इलेक्ट्रॉन बढ़ने पर बढ़ेगी। तो इसका मतलब अपने को इनके कॉन्फ़िगरेशन चेक करने हैं, कॉन्फ़िगरेशन अपने को चेक करने हैं और कॉन्फ़िगरेशन चेक करने पर अपन अनपेड इलेक्ट्रॉन चेक कर लेंगे और अनपेड इलेक्ट्रॉन चेक करने पर मैग्नेटिक मोमेंट अपन चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आंसर देखो क्या होगा, अगर अपन बात करें वेनेडियम की, ठीक है ना, तो वेनेडियम प्लस थ्री है तो कॉन्फ़िगरेशन होता है argon three D three four S two, तो यहाँ पर थ्री डी टू कॉन्फ़िगरेशन होगा और अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे, दो, और म्यू का मान यहाँ पर कितना आ जाएगा, टू पॉइंट एट थ्री। अगर अपन बात करें M N plus two, M N plus two का थ्री डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन होगा, अनपेड इलेक्ट्रॉन पाँच होंगे और म्यू का मान आएगा आपके five point nine zero Bohr magneton.
अगला आपके F E प्लस थ्री, तो एफ ई प्लस थ्री का configuration argon three D six four S two होता है, ठीक है ना, three D six four S two होता है। तो यहाँ पर भी अपन तीन इलेक्ट्रॉन रिलीज करेंगे तो अनपेड इलेक्ट्रॉन पाँच ही आ रहे हैं और म्यू का मान यहाँ पर सेम आ रहा है। और अपने पास सी यू प्लस टू है, तो सी यू प्लस टू का D ten four S one configuration होगा, तो दो इलेक्ट्रॉन निकालने पर three D nine unpaired electron one, तो म्यू का मान कितना आ रहा है वन पॉइंट सेवन थ्री। तो मैक्सिमम पूछा है तो अपने आंसर जा रहा है दो, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन के अंदर बेटा थोड़ा टाइपिंग के अंदर ये मिस्टेक हुआ है कि यहाँ पर जनरली अपन ने प्लस थ्री लिया था तो ये टाइपिंग के अंदर ये प्लस टू आ गया, गड़बड़ हो गया, ठीक है ना। तो अगर आपका क्वेश्चन इस कारण से आंसर आपका ये भी है और ये भी है, ठीक है ना, तो अपने आंसर की में आंसर जो है वो इस अकॉर्डिंग टू थर्ड है, तो आप इसको थोड़ा इस टाइप से कंसिडर करें, ठीक है ना, इसको कंसिडर करें, इससे आपका नुकसान नहीं होगा। चलो अपन नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना question number seven, which does not form amalgam. तो ध्यान रखना iron cobalt nickel, iron cobalt nickel के साथ में Hg जो है वो अमलगम नहीं बनाती। ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट, तो इसीलिए अपन अमलगम को किस में स्टोर कर सकते हैं बोलो, Fe के, Fe का कोई वेसल है उसके अंदर अपन अमलगम को स्टोर कर सकते हैं। अमलगम एक आप जानते हो कि एलोय होता है, है ना, मेटल मेटल सिस्टम बनाता है। जैसे स्पेशली अपन इसके काफ़ी यूज भी होते हैं, जैसे सोडियम है, इसकी वाटर के साथ में रिएक्शन काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लोजिव होती है, तो इसको कंट्रोल करने के लिए अपन मरकरी डाल सकते हैं, क्योंकि मरकरी जो है वो इसके साथ में क्या बनाएगा, अमलगम बनाएगा, और वाटर के साथ में कांटेक्ट क्या होगा, कम, तो रिएक्शन को कंट्रोल किया जा सकता है अमलगम के द्वारा। और भी काफ़ी सारे यूजेज हैं, आप ध्यान रखना। अमलगम के अंदर जब नाम लेते हैं तो पहले अपन मेटल का नाम लेते हैं, उसके बाद में अमलगम बोलते हैं। जैसे अगर सोडियम एच जी, अगर सोडियम का अमलगम है तो नाम क्या लेंगे अपन, सोडियम अमलगम। और खास बात यह कि अमलगम के अंदर मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होगी, जीरो। आपको अगर मैं पूछूं कि इसमें सोडियम की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होगी तो आंसर क्या जाएगा, जीरो। तो बोलो भी आंसर यहाँ पर कौन सा जाएगा आपका, फर्स्ट आंसर जाएगा स्टूडेंट्स। तो अपन नेक्स्ट अपन बात करते हैं question number eight, the element having electronic configuration belong to N S two N minus one D one to ten N minus two F one to fourteen. ये क्वेश्चन काफी अच्छा क्वेश्चन है, है ना, इसमें कईयों ने गड़बड़ की होगी। इस क्वेश्चन के बारे में अपन सोचते हैं। देखो देखो डी ब्लॉक का एलिमेंट, जैसे फॉर एग्जांपल मैं 57 लेता हूं, 57, ठीक है ना, 57। तो 57 का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर मैं लिखता हूं तो जीनॉन सिक्स एस टू और फाइव डी वन। हालांकि फोर एफ यहाँ पर अपन शो कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉन फोर एफ की बजाय यहाँ पर फाइव डी में एंटर करता है, ठीक है ना। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ फोर एफ और फाइव डी, लेकिन फोर एफ की बजाय यहाँ पर इलेक्ट्रॉन कहाँ पर एंटर कर रहा है, फाइव डी के अंदर। 57 की अगर अपन बात करें तो ये डी ब्लॉक का है।
अब डी ब्लॉक का नेक्स्ट एलिमेंट 57 के बाद में आता है 72, एटॉमिक नंबर कितना 72। इसका कॉन्फ़िगरेशन कितना होगा, xenon 6s 4f 5d, इसके अंदर इलेक्ट्रॉन यहाँ पर और चौदह इलेक्ट्रॉन यहाँ पर। तो नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन यहाँ पर जाता है ये वाला, ठीक है ना। डी वन के बाद D two configuration after 14 element 58 से लेकर 71 एफ में जाता है, 4f1 से लेकर 4f14, और उसके बाद में डी ब्लॉक वाले एलिमेंट स्टार्ट होते हैं। इसका मतलब ये हुआ स्टूडेंट्स कि अगर डी ब्लॉक का कोई एलिमेंट है तो उसमें या तो एफ जीरो होगा या एफ फोर्टीन होगा, ठीक है ना। अगर एफ वन टू फोर्टीन की बात आ गई तो वो तो एफ ब्लॉक का होगा, ठीक है ना, एफ ब्लॉक का होगा। और एफ ब्लॉक का अगर एलिमेंट है तो इसके अंदर डी वन भी मिल सकता है आपको, ठीक है ना। तो आप ये कह सकते हो कि इसमें आंसर आपका कौन सा जाएगा, बोलो, आपका आंसर जाएगा इसमें कौन सा, एफ ब्लॉक। बात क्लियर है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, which of the following statement is not true about Mohr salt. अब देखो मोर साल्ट के बारे में अगर अपन बात करें, ठीक है ना, तो मोर साल्ट होता है आपका F A S, ferrous ammonium sulphate. तो फेरस अमोनियम सल्फेट की अगर मैं बात करूं, F E S O four ammonium sulphate dot seven S two, ये एक डबल सोल्ट का एग्जाम्पल है। किसका एग्जाम्पल है? डबल सोल्ट का। और डबल सोल्ट आपको पता है कि 100% आयोनाइज होते हैं और जनरली तीन टाइप के आयन देते हैं। तो ये कैमनोफोर को रंगहीन करता है। पहला पहला आपका ऑप्शन है it decolourise KMnO4। तो कैमनोफोर एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और ये रिड्यूसिंग एजेंट का काम करेगा, और रिड्यूसिंग एजेंट का काम करेगा तो यहाँ पर रिडॉक्स रिएक्शन शो करेगा ये किसके साथ में, पोटेशियम परमैंगनेट के साथ में, तो ये डिकलराइज करेगा, ठीक है ना। तो इसमें पूछा है अपने को not true, तो पहला स्टेटमेंट तो क्लियर है। It is a primary standard. जब टाइट्रेशन करते हैं अपन तो जिनकी कंसंट्रेशन अपने को नॉन होती है तो नॉन कंसंट्रेशन वाले सॉल्यूशन की हेल्प से अपन किसी अननोन की कंसंट्रेशन पता करते हैं। तो जो अपन लेते हैं साथ में सॉल्यूशन लेते हैं जो है ना, तो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन के रूप में इसको लिया जा सकता है। It is a double salt, तो इसकी डबल सोल्ट भी अपनी बात क्लियर है, है ना, डबल सोल्ट है ये। और oxidation state of iron is plus three, नहीं, इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी है बोलो, इसमें प्लस टू। तो ये वाला स्टेटमेंट जो इनकरेक्ट है, तो आपका आंसर कौन सा होगा इसमें, फोर। चलो स्टूडेंट्स अपन नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना question number ten, question number ten, in the first transition series the highest boiling point and melting point is of, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन के बारे में बात ऐसी है कि अगर अपन थ्री डी के अंदर जाते हैं तो आपको पता है डी ब्लॉक एलिमेंट्स के अंदर मेल्टिंग पॉइंट की अगर अपन बात करें तो एन माइनस वन डी के अंदर अनपेड इलेक्ट्रॉन बढ़ने पर, एन माइनस वन डी में अनपेड इलेक्ट्रॉन बढ़ने पर मेटेलिक बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ेगा, और मेटेलिक बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ेगा तो आप कह सकते हो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेंगे। तो अगर अपन scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese इस टाइप से जाते हैं तो इस साइड में डी वन डी टू लगातार इस साइड में अनपेड इलेक्ट्रॉन बढ़ते हैं, अनपेड इलेक्ट्रॉन बढ़ते हैं और क्रोमियम के पास में मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा। हालांकि मैग्नीज के पास में भी डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन है, लेकिन आप जानते हो इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन का नंबर कितना है सिक्स, और इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने हैं फाइव। लेकिन मैग्नीज के अंदर आप कह, आप कह सकते हो कि यहाँ पर मेटेलिक बॉन्ड स्ट्रेंथ काफ़ी वीक होता है, और मेटेलिक बॉन्ड स्ट्रेंथ काफ़ी वीक होने के कारण एक्सपेक्ट तो अपन करते हैं कि इसका मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी ज़्यादा होगा, लेकिन इसका काफ़ी कम हो जाता है due to weak MBS. Metallic bond strength कम होने के कारण काफ़ी कम, और केवल और केवल कॉपर और जेडन से ही ज़्यादा होता है, ठीक है ना, इतना कम हो जाता है। तो मैग्नीज का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो कॉपर और जेडन से ही ज़्यादा है, काफ़ी कम है, क्योंकि वीक मेटेलिक बॉन्ड स्ट्रेंथ के कारण मेटल मेटल बॉन्ड काफ़ी कमज़ोर बनता है। तो यहाँ पर आंसर आपका कौन सा जाएगा, क्रोमियम। थ्री डी के अंदर सबसे ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट किसका होगा, क्रोमियम का होगा। तो आपका आंसर होगा इसमें कौन सा, क्रोमियम फर्स्ट। बात क्लियर है क्या? चलो अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Next question number eleven, a transition element X has a configuration argon three D four and in its plus three oxidation state. अगर आर्गन थ्री डी फोर कॉन्फ़िगरेशन है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, है ना। अगर कोई प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर है, इसका मतलब उसका न्यूट्रल स्टेट में कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, अपन तीन इलेक्ट्रॉन वापस दे देते हैं इसको, एक इलेक्ट्रॉन अपने डी में दे दिया और दो इलेक्ट्रॉन आपने एस में दे दिया। तो यहाँ पर एटॉमिक नंबर कितना होगा, आर्गन का कितना हो गया एटीन, और यहाँ पर पाँच ये और दो ये। तो इस टाइप से न्यूट्रल स्टेट में जितने इलेक्ट्रॉन हैं उतने ही क्या होंगे प्रोटॉन, और वही क्या होगा एटॉमिक नंबर। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या जाएगा बोलो, ट्वेंटी फाइव। चलो जी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं। Question number twelve, the transition element have a characteristic electronic configuration which can be represented as. Transition element का जो अपन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो कैसे अपन रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो देखो इधर अपन बोलते हैं कि एन एस वन से टू और एन माइनस वन डी के अंदर इलेक्ट्रॉन वेरी होते हैं वन टू टेन, ठीक है ना। तो अपन इसको एन एस वन और टू, तो एन एस वन और टू यहाँ पर दिया हुआ है, और एन माइनस वन डी के अंदर इलेक्ट्रॉन वेरी हो रहे हैं वन टू टेन और एस टू पी सिक्स, है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल एन का मान कितना है फोर, तो यहाँ पर अपन एन माइनस वन एस और पी भी लिख सकते हैं। थ्री एस थ्री पी तो अपन थर्ड पीरियड में भर चुके हैं, तो आपका आंसर इसमें कौन सा जाएगा बोलो, फोर्थ जाएगा। बात क्लियर है? तो आप संक्रमण तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए बात कर सकते हो कि इसमें फोर्थ वाला आंसर जो करेक्ट होगा। अब बाकी करेक्ट क्यों नहीं है वो भी अपन चलो देख लेते हैं।
ठीक है ना। इस वाले में देखो एन एस टू लिखा हुआ है जो कि गलत है, अपन जानते हैं एन एस वन भी हो सकता है। इस कॉन्फ़िगरेशन में एन एस वन लिखा हुआ है, है ना, आउटरमोस्ट सेल में आप जानते हो एन एस टू भी होता है। इस कॉन्फ़िगरेशन में एन एस टू पूरा फील्ड है जबकि एन एस वन और टू दोनों हो सकता है। तो आपका आंसर जो है वो कौन सा होगा यहाँ पर, ओनली फोर्थ आंसर आपका करेक्ट होगा। हालांकि पैलेडियम का जो कॉन्फ़िगरेशन है, पैलेडियम के अंदर krypton four D eight five S two होना चाहिए था, लेकिन ये कॉन्फ़िगरेशन गड़बड़ है। एस के इलेक्ट्रॉन जो है वो कहाँ पर शिफ्ट हो जाते हैं, डी के अंदर, तो कॉन्फ़िगरेशन ये है। बट एस में जीरो हो सकता है अगर पैलेडियम को अगर अपन कंसिडर करें, बट जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में अपन इसको इग्नोर करके बात करते हैं, तो जनरली यहाँ पर एन एस वन या टू। चलो जी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं। Question number thirteen, from plus six to plus one oxidation state is shown by the element of. तो देखो इधर बात ऐसी है कि आप अगर मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करते हो तो वो तो होती है एन एस इलेक्ट्रॉन्स के बराबर, और अगर आप मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करते हो तो वो होती है N S electrons plus N minus one D के अनपेड इलेक्ट्रॉन, अनपेड इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है ना। तो यहाँ पर एन एस, अब अपन बात करें तो यहाँ पर मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो एन एस इलेक्ट्रॉन के बराबर, और मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर कौन सी शो कर रखी है, प्लस वन। तो इसका मतलब हुआ कि एन एस के अंदर तो आपका एक इलेक्ट्रॉन है, तभी मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन आएगी, और maximum oxidation state plus plus six show कर रखी है, इसका मतलब एन एस और एन माइनस वन डी के अनपेड इलेक्ट्रॉन का सम कितना आना चाहिए बोलो, सिक्स आना चाहिए। तो यहाँ पर ये फाइव लिखा है भाई मैंने, ठीक है ना, फाइव। तो ऐसा कॉन्फ़िगरेशन कौन रखता है बोलो, क्रोमियम रखता है, ठीक है ना, क्रोमियम और क्रोमियम का ग्रुप रखता है। तो आप ये कह सकते हो कि क्रोमियम कौन से ग्रुप का है, डी ब्लॉक का अगर कोई भी एलिमेंट है तो एन माइनस वन डी और एन एस इलेक्ट्रॉन का सम आप ऐड कर दो, और आप जानते हो कि डी ब्लॉक में कौन सा आ, सब ग्रुप होता है, बी सब ग्रुप होता है, तो इसका ग्रुप कौन सा आएगा बोलो, सिक्स बी। आंसर आपका कौन सा होगा, सेकंड जाएगा। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्यूप्रस आयन रंगहीन होता है जबकि क्यूप्रिक आयन जो है वो रंगीन। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। सी you plus को अपन बोलते हैं क्या, क्यूप्रस, और सी यू प्लस टू को अपन क्या बोलते हैं, क्यूप्रिक। इसका कॉन्फ़िगरेशन होगा यहाँ पर थ्री डी टेन और इसका कॉन्फ़िगरेशन होगा three D nine. Three D ten unpaired electron zero, unpaired electron zero, तो ये क्या होगा, कलरलेस। और यहाँ पर अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो नहीं है, अनपेड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, तो ये क्या होगा कंपाउंड बोलो, कलर्ड। तो आप ये समझ पा रहे हो, इसके बेसिस पर आपका आंसर जाएगा।
तो आप ये कह सकते हो कि देखो फर्स्ट स्टेटमेंट देगा both have half filled, both have half filled तो गलत, यहाँ पर तो फुली फील्ड है, गलत। Cuprous ion has incomplete D, तो यहाँ पर क्यूप्रस आयन क्या इनकम्प्लीट डी या फुली फील्ड, यहाँ पर फुली फील्ड है, गलत हो गया। बोथ हैव अनपेड इलेक्ट्रॉन, इसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं है, ये भी गलत हो गया। Cuprous ion has a complete D orbital, correct है। क्यूप्रस है ना, क्यूप्रिक आयन हैव इनकम्प्लीट डी, ये इनकम्प्लीट डी रखता है और ये कंप्लीट रखता है। तो आंसर आपका कौन सा करेक्ट होगा बोलो, आंसर नंबर फोर। बात क्लियर है क्या? अब अपन बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है magnetic moment is expressed in. तो मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो बोर मैग्नेटॉन में शो किया जाता है और बोर मैग्नेटॉन जो है वो E H upon four pi M C, four pi M C है। आप मैग्नेटिक फील्ड वाले फिजिक्स वाले टॉपिक में इस चीज़ को डिस्कस करते हो और इसको अपन म्यू से अपन वैल्यू को डिनोट करते हैं और अभी एक क्वेश्चन के अंदर अपन ने डिस्कस भी किया है। तो मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो अपन किससे बताते हैं, बोर मैग्नेटॉन से, ठीक है ना। अब अपन आगे बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं, question number sixteen. Question number sixteen, in first transition series the melting point of manganese is low because. Magnet अभी अभी अपन ने डिस्कस किया था कि मैग्नीज का मेल्टिंग पॉइंट काफी लो क्यों है। तो देखो इधर मेल्टिंग पॉइंट अपन मैग्नीज की बात करें तो मैग्नीज का कॉन्फ़िगरेशन है three D five four S two, three D five four S two, और यहाँ पर ये हाफ फील्ड स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन रखता है, हाफ फील्ड स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन। अब आप ये जानते हो कि क्रोमियम के पास भी डी का हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन है, बट ये मैग्नीज जो है वो काफी क्वाइट स्टेबल होता है और स्टेबल होने के कारण मेटल मेटल बॉन्ड काफी कमजोर, तो यहाँ पर वीक मेटेलिक बॉन्ड स्ट्रेंथ के कारण due to due to weak metallic bond strength, bond strength ये मेल्टिंग पॉइंट क्या रखता है, कम। तो आपका आंसर कौन सा जाएगा, देखो इधर डी फाइव विन्यास इसका होता है जिसके कारण ये जो मेटेलिक बॉन्ड बनाता है वो काफी वीक बनाता है, तो आपका आंसर कौन सा जाएगा इसमें, थर्ड जाएगा। चलो स्टूडेंट्स अपन नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन आपका कि lanthanide, lanthanide for which plus two और plus three oxidation state are common, ठीक है ना। तो देखो इधर लेंथेनाइड एलिमेंट के बारे में अगर अपन बात करें तो ये वाले एलिमेंट है, ठीक है ना, ये वाले एलिमेंट है। इन सब की जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करो तो जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट इनकी कैरेक्टरिस्टिक ऑक्सीडेशन स्टेट जो है, कैरेक्टरिस्टिक ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी है, प्लस थ्री। लेकिन कभी कभी कुछ एलिमेंट जो है वो F zero, F seven, F fourteen जैसे कॉन्फ़िगरेशन के कारण प्लस टू या प्लस फोर भी शो कर देते हैं।
लेकिन अगर कोई एलिमेंट मान लो प्लस टू या प्लस फोर भी शो कर रहा है तो भी आप अगर इन दोनों को प्लस थ्री तो शो करेगा ही करेगा, और कंपेयर करोगे तो इसमें प्लस थ्री ही ज्यादा स्टेबल आनी है। अब अपन देखते हैं कि कौन कौन से एलिमेंट जो है वो प्लस थ्री के अलावा प्लस टू और प्लस फोर शो करते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर अपन इस चीज को अपन डिस्कस करते हैं। चलो देखो, सीरियम, सीरियम का कॉन्फ़िगरेशन होता है xenon four F one five D one six S two. Cerium अगर प्लस थ्री शो करता है तब तो xenon four F one configuration हो गया, लेकिन अगर ये प्लस फोर शो करे तो जीनॉन फोर एफ जीरो, तो ये प्लस फोर भी शो करता है। तो प्लस थ्री और प्लस फोर के अंदर ज़्यादा स्टेबल तो यहाँ पर प्लस थ्री ही होनी है। ठीक इसी प्रकार की कंडीशन जो है वो टर्बियम के लिए। टर्बियम जो है उसका कॉन्फ़िगरेशन होता है xenon four F nine five D zero six S two, तो ये प्लस थ्री तो शो करेगा ही करेगा, और इसके अंदर तो जीनॉन फोर एफ एट configuration होगा। लेकिन अगर ये प्लस फोर शो करे तो इसको स्टेबल फोर एफ सेवन configuration मिलेगा, इसलिए टर्बियम भी एक प्रकार से प्लस थ्री के अलावा प्लस फोर शो करेगा, लेकिन ज़्यादा स्टेबल कौन सी होगी, प्लस थ्री। तो प्लस थ्री के अलावा प्लस फोर शो करने वाले तो कौन कौन से हैं, सीरियम और टर्बियम। लेकिन क्वेश्चन अपना है कि प्लस थ्री के अलावा प्लस टू और कौन शो करेगा, बात क्लियर है क्या? क्वेश्चन अपना ये है, तो उसमें आंसर कौन सा जाएगा, एक तो यूरोपियम ले सकते हो आप, xenon four F seven five D one six S two, five D zero six S two. तो आपको पता है कि प्लस थ्री तो शो करेगा, ये बात तो आपको पहले से डिस्कस कर दी, लेकिन अगर ये प्लस टू ही शो करता तो इसके पास स्टेबल फोर एफ सेवन configuration आता। तो यूरोपियम एक ऐसा है जो प्लस टू और प्लस थ्री दोनों शो करता है, है ना, और ज्यादा स्टेबल कौन सी होगी, प्लस थ्री होगी। ठीक इसी प्रकार से इटरबियम सेवेंटी, इसका कॉन्फ़िगरेशन होगा xenon four F fourteen five D zero और सिक्स एस टू। ये अगर प्लस थ्री शो करता है स्टूडेंट्स तो यहाँ पर जीनॉन फोर एफ थर्टीन आता है, लेकिन अगर ये प्लस टू ही शो करता तो आपका आंसर कौन सा जाएगा यहाँ पर, फोर एफ फोर्टीन। तो एक तो अपने पास एलिमेंट है, देखो स्टूडेंट्स क्या, देखो इधर, एक तो सीरियम और एक टर्बियम, ये प्लस थ्री के अलावा प्लस थ्री के अलावा प्लस फोर भी शो करते हैं, ज्यादा स्टेबल कौन सी होगी ये। एक आपके हो गया यूरोपियम और इटरबियम, यूरोपियम और इटरबियम, ठीक है ना, 63 और 70, ये प्लस थ्री के अलावा और कौन सी शो करते हैं, प्लस टू, तो यहाँ पर ज्यादा स्टेबल तो हालांकि कौन सी होनी है, प्लस थ्री। तो आपका आंसर जो है वो क्या जाएगा बोलो, यहाँ पर आंसर क्या जाएगा आपका, यूरोपियम, जो प्लस टू और प्लस थ्री शो करता है। अगर इटरबियम भी देते तो इटरबियम अपना आंसर होता, ठीक है ना। तो ये वाली बात हुई।
अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं, question number 18, the tendency of three D metal ion to form stable complex is due to. देखो स्टेबल कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए जरूरी चीजें क्या क्या है। एक तो चार्ज डेंसिटी का मान ज्यादा होना चाहिए, चार्ज डेंसिटी, ठीक है ना, चार्ज डेंसिटी ज्यादा होना चाहिए और एक वैकेंट ऑर्बिटल्स प्रेजेंट होने चाहिए, वैकेंट ऑर्बिटल्स। तो जरूरी चीजें क्या क्या है, देखो आप ये कह सकते हो कि जब भी कोई कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन की बात अपन करते हैं तो साइज स्मॉल होनी चाहिए, चार्ज ज्यादा होना चाहिए। आप इसको चार्ज डेंसिटी को मैं ऐसे लिख, लिख सकता हूं, small size high charge, high charge और प्रेजेंस ऑफ वैकेंट ऑर्बिटल्स, ठीक है ना, ऑर्बिटल्स, ये कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए जरूरी चीजें हैं। तो आपका आंसर इसमें कौन सा जाएगा बोलो, high charge upon size ratio and vacant d orbitals. अगर ये है तो वो एक प्रकार से कॉम्प्लेक्स बनाने की टेंडेंसी रखेगा। चलो स्टूडेंट्स अपन नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं, लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन अकर because, ठीक है ना, तो लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन जो है वो क्यों होता है उसकी बात अपन करनी है। तो होता क्या है स्टूडेंट्स, देखो अगर अपन थर्ड पीरियड की बात करें थर्ड बी, और फोर्थ पीरियड की अपन बात करें फोर्थ बी, तो यहाँ पर स्कैंडियम, एट्रियम, लेंथेनम और एक्टिनियम है, और यहाँ पर टाइटेनियम, जर्कोनियम, हाफनियम और रदरफोर्डियम है। तो आप ये कह सकते हो कि यहाँ लेंथेनम से आप जब हाफनियम गए, लेंथेनम से अगर आप हाफनियम गए तो यहाँ पर आप जानते हो कि एटॉमिक नंबर 58 से लेकर 71 है ना, फोर एफ में चौदह एलिमेंट एंटर करेंगे और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन एफ में एंटर करता है, एफ में, एफ का सिग्मा जो है वो क्या होता है, काफी वीक, और सिग्मा वीक होने के कारण यहाँ से यहाँ जाते हो तो जेड इफेक्टिव बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। क्या बढ़ जाता है, जेड इफेक्टिव काफी ज्यादा बढ़ जाता है, और जेड इफेक्टिव बढ़ने के कारण एक प्रकार से यहाँ पर लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन नजर आता है। तो आपका आंसर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जो है वो डी और एफ सबसेल में एंटर करता है, जिसका स्क्रीनिंग इफेक्ट काफी कमजोर होता है, और स्क्रीनिंग इफेक्ट काफी कमजोर होने के कारण जेड इफेक्टिव इतना बढ़ जाता है कि जिसके कारण आपको लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन आपको नजर आता है। तो आंसर इसमें कौन सा होगा बोलो, आंसर आपका जाएगा इसमें फोर्थ। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन डिस्कस करते हैं students, question number 20, all those element belong to F block whose atomic number are. F block के एलिमेंट्स जो हैं उनका एटॉमिक नंबर क्या होगा, तो अपन जानते हैं कि एफ ब्लॉक में एक तो फोर एफ सीरीज है और एक कौन सी अपनी फाइव एफ सीरीज। तो ये तो अपने 58 से लेकर 71 तक और ये अपने 90 थोरियम से लेकर 103 तक। तो ये तो आपको याद रहना चाहिए कि लेंथेनाइड जो सीरीज है वो कहाँ से कहाँ तक होगी और एक्टिनाइड सीरीज जो है वो कहाँ से कहाँ तक होगी। बात क्लियर है। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट है, which of the following ionic species will impart colour to an aqueous solution. तो देखो डी ब्लॉक के अंदर बेसिकली कलर आता है due to D D transition, D D transition. और डी डी ट्रांजिशन के जरूरी है कि एक तो लिगेंड प्रेजेंट होना चाहिए, क्योंकि अगर लिगेंड प्रेजेंट होगा, लिगेंड अगर प्रेजेंट होगा तो स्प्लिटिंग होगी, स्प्लिटिंग होगी तो डी डी ट्रांजिशन होगा, और डी डी ट्रांजिशन होगा तो कोई विजिबल रीजन से लाइट एब्जॉर्ब होगी, उसका कॉम्प्लीमेंट्री कलर आपको दिखेगा। तो आपको पता है कि एक तो लिगेंड प्रेजेंट होना चाहिए, स्प्लिटिंग होनी चाहिए, और डीडी ट्रांजिशन के लिए जरूरी चीज है कि अनपेड इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। क्या होना चाहिए? Unpaired electron. तो आप जानते हो कि अनपेड इलेक्ट्रॉन के बिना भी डीडी ट्रांजिशन नहीं होगा। तो ये जो आपको ऑप्शंस दे रखे हैं इसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन किसमें प्रेजेंट है? तो टाइटेनियम के अंदर यहाँ पर थ्री डी जीरो कॉन्फ़िगरेशन है, जेड एन के अंदर थ्री डी टेन कॉन्फ़िगरेशन है, सी you plus के अंदर डी टेन कॉन्फ़िगरेशन है, और सी आर प्लस थ्री के अंदर आर्गन थ्री डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन है। तो आप कह सकते हो कि अनपेड इलेक्ट्रॉन यहाँ पर प्रेजेंट है, तो ये वाला जो है वो कलर है ना, कलर वाले कंपाउंड बनाएगा। बात क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर लेते हैं अपन 22। The 3D element show variable oxidation state, what is the maximum oxidation state shown by the element Mn? तो Mn का अपन कॉन्फ़िगरेशन लिखें तो आर्गन three D seven four S two, और मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट का फॉर्मूला अपन जानते ही हैं, N S electrons plus N minus one D के अनपेड इलेक्ट्रॉन्स। तो आप जानते हो कॉन्फ़िगरेशन जो है वो three D five, three D five four S two, तो यहाँ पर टोटल कितनी आ जाएगी बोलो? प्लस सेवन। तो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ जाएगी बोलो? प्लस सेवन। और इसके एग्जाम्पल देख लो, जैसे M N two O seven है, M N two O seven है, उसके अंदर मैग्नीज की ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी है बोलो? प्लस की सेवन। ठीक है, आप जैसे के एम एन ओ फोर के अंदर जो M N O four minus है उसके अंदर मैग्नीज का ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सा है? प्लस सेवन। तो यहां पर आंसर आपका कौन सा जाएगा स्टूडेंट्स? मैग्नीज की मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी शो होती है? Plus seven. Plus seven और कौन कौन शो करता है? मैग्नीज प्लस सेवन शो करता है। क्या क्लोरीन भी प्लस सेवन शो कर सकता है क्या? यस। इसका एग्जाम्पल देखो आप, C L two O seven बनता है, H C L O four बनता है, ठीक है ना। इसके अलावा नेपच्यूनियम और प्लूटोनियम ये भी प्लस सेवन शो कर सकते हैं। बात क्लियर है क्या? तो अपना आंसर यहाँ पर तो मैग्नीज के लिए अपना आंसर कौन सा देंगे? प्लस सेवन। आंसर कौन सा होगा? फोर।
चलो जी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं। Question number 23, the number of oxidation states of manganese. तो मैग्नीज की जो सक्सेसिव ऑक्सीडेशन स्टेट होगी वो यहाँ पर plus two, plus three, plus four, plus five, plus six और प्लस सेवन, ठीक है ना। तो यहाँ पर नंबर ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होगी, one, two, three, four, five and six. तो number of oxidation states are six. तो आंसर कौन सा होगा आपका, सेकंड। चलो स्टूडेंट्स अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करने जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था magnetic moment of a metal ion is first transition series 2.83 Bohr magneton, therefore it will have, है ना, अनपेड इलेक्ट्रॉन। देखो मैग्नेटिक मोमेंट के बारे में अभी अभी आपको मैंने बताया था कि अगर अनपेड इलेक्ट्रॉन एक है तो मैग्नेटिक मोमेंट कितना आ रहा है 1.73, अगर अनपेड इलेक्ट्रॉन दो है तो कितना आएगा 2.83, अगर तीन है तो 3.887, चार अनपेड इलेक्ट्रॉन है तो 4.90 और पाँच है तो 5.92। तो अपन इस मैग्नेटिक मोमेंट का डेसिमल के लेफ्ट हैंड वाइड साइड को देख के बता सकते हैं कि उसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने होंगे। अगर एक है तो अनपेड इलेक्ट्रॉन एक, दो है तो दो, है ना, इधर लेफ्ट हैंड साइड में तीन है तो तीन। तो अनपेड इलेक्ट्रॉन अपन यहाँ से अपन थोड़ा आइडिया लगा सकते हैं अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, दो। बाकी कैलकुलेट भी आप कर सकते हो, ठीक है ना। तो मैग्नेटिक मोमेंट जनरली इसलिए दिया जाता है ताकि आपको इनडायरेक्टली अनपेड इलेक्ट्रॉन दे दे, ठीक है ना, क्योंकि इसमें टाइम नहीं लगता ज़्यादा। चलो जी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करने जा रहे हैं। The electronic configuration of Ag atom is, काफी सिंपल सा क्वेश्चन है। Ag का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो C U A G A U, ये कौन सा ग्रुप है बोलो, 11 या फिर फर्स्ट बी। तो यहाँ पर आप जानते हो इसका कॉन्फ़िगरेशन तो क्या होगा, argon three D ten four S one, और ग्रुप में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जनरली सेम होगा, तो यहाँ पर argon four D ten five S one ये वाला कॉन्फ़िगरेशन होगा। तो four D ten five S one, sorry krypton, यहाँ पर अपन इनर्ट गैस कौन सा लेंगे, क्रिप्टॉन। तो आंसर आपका कौन सा होगा बोलो, ये वाला, ठीक है ना। चलो जी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं क्वेश्चन नंबर 26। सीरियम लेंथेनाइड का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सीरियम के बारे में क्या क्या सही है, तो क्या सीरियम की प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट आपको असत्य पूछा है, गलत पूछा है। तो सीरियम की प्लस फोर अभी अभी अपन ने बात की है कि सीरियम की प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट होती है और इसने बोल दिया नहीं है, तो आपको रॉन्ग स्टेटमेंट तो पहले ही मिल गया और आपका आंसर भी आ गया। सीरियम प्लस थ्री के अलावा प्लस फोर भी शो करता है, तो इसमें तो बोला है कि ये तो नॉन ही नहीं है, तो ये गलत हो गया और गलत ही अपने को पूछा है। लेकिन ये बाकी स्टेटमेंट करेक्ट है, ये अपन चेक कर लेते हैं कि सीरियम की प्लस थ्री और प्लस फोर में ज़्यादा स्टेबल कौन सी होगी। सीरियम की प्लस थ्री और प्लस फोर में प्लस थ्री ही ज़्यादा स्टेबल होगी, करेक्ट है। सीरियम की general oxidation state plus three and plus four है, बिल्कुल करेक्ट बात है। Cerium plus four oxidising agent का काम करेगा, ये अगर लेस स्टेबल है तो आपको पता है ये खुद जो है वो रिड्यूस होने की टेंडेंसी रखेगा, इसका मतलब ये क्या होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ये क्या होगा स्टूडेंट्स, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो आपका आंसर इसके अंदर कौन सा जाएगा, फर्स्ट वाला।
अब अपन बात करने जा रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, क्वेश्चन नंबर 27। आपको कुछ ट्रांजिशन मेटल आयंस दे रखे हैं और उसमें पूछा है कि D2 configuration किसमें होगा। तो आप जानते हो कि इसमें कौन सा कॉन्फ़िगरेशन होगा, इसमें D0 configuration होगा। वैनेडियम प्लस थ्री के अंदर कौन सा होगा, है ना, three D three four S two होता है, तो आप ये बोल सकते हो D2 configuration होगा। इसमें सी आर प्लस टू के अंदर कौन सा कॉन्फ़िगरेशन होगा, D4 होगा। और एम एन प्लस थ्री के अंदर भी कौन सा होगा, D4। तो आपका पहला आंसर तो होगा नहीं। चलो अपन दूसरे के बारे में बात करते हैं। अगर मैं टाइटेनियम प्लस टू की बात करूं तो टाइटेनियम के अंदर D2 configuration होगा। वैनेडियम प्लस थ्री की बात करूं तो D2 configuration होगा। क्रोमियम प्लस फोर की बात करूं तो यहाँ पर भी कौन सा कॉन्फ़िगरेशन, D2। और मैग्नीज प्लस फाइव की बात करूं तो यहाँ पर भी कौन सा होगा, D2। तो आपका आंसर यहाँ पर मिल गया। आप नीचे वाले ऑप्शन भी आप चेक कर सकते हैं। तो आंसर इसमें कौन सा होगा बोलो, सेकंड। चलो भाई क्वेश्चन नंबर अपन 28 की बात करते हैं। Which of the following is correct sequence of atomic weights of given element. आपने मेंडलीफ की स्टूडेंट्स पीरियोडिक टेबल पढ़ी होगी, उसके अंदर कुछ पेयर थे जो एटॉमिक मास के डिक्रीजिंग ऑर्डर में थे। एक तो ये वाला था, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला, ठीक है ना। कहने का मतलब है कि इस साइड में जाने पर वैसे तो अपन जानते हैं कि मास के इंक्रीज होना चाहिए, जनरली एटॉमिक नंबर बढ़ता है तो मास भी इंक्रीज होता है, बट यहाँ पर मास डिक्रीज हो रहा है। मास क्या हो रहा है, डिक्रीज। तो अगर अपन आयरन कोबाल्ट निकल के बारे में दे रखा है, आयरन कोबाल्ट और निकल, जनरली इस साइड में जाने पर मास बढ़ेगा, ठीक है ना। लेकिन अपन जानते हैं कि इसमें कोबाल्ट और निकल में गड़बड़ है, ठीक है ना। तो ये निकल जो है वो ज़्यादा होना चाहिए, बट निकल जो है वो कोबाल्ट से पहले आ जाएगा, ठीक है ना। तो सबसे ज़्यादा किसका होगा, कोबाल्ट का, उसके बाद में निकल का और उसके बाद में आयरन का। तो आंसर यहाँ पर आपका कौन सा जाएगा, थर्ड। ये anomalous pair of atomic mass वाला आपका क्वेश्चन हो गया, जो कि डी ब्लॉक से बिलोंग कर रहा है। चलो स्टूडेंट्स अपन next question, which of the following pair involve isoelectronic ions. Isoelectronic का मतलब हो गया नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या है, सेम। तो चलो अपन सबसे पहले इसमें चेक करते हैं। तो मैग्नीज प्लस थ्री के अंदर आप जानते हो कितना होगा बोलो, इसमें 25 इसका एटॉमिक नंबर है, तीन इलेक्ट्रॉन आपने निकाल लिए तो यहाँ पर कितने बचे, 22। एफ ई प्लस टू छब्बीस इसका एटॉमिक नंबर है, तो इसके पास कितने, 24। अगर अपन इसकी बात करें तो M N plus two twenty five इसका एटॉमिक नंबर होता है, प्लस टू लिखा हुआ है, इसका मतलब आप कह सकते हो twenty three. F E plus three छब्बीस में से तीन गए, यहाँ पर भी 23, तो आपका आंसर कौन सा जाएगा इसमें, सेकंड। फिर भी अपन चलो इसको चेक कर लेते हैं।
इसका 24, 24 में से आपने तीन निकाला 21, यहाँ मैग्नीज 25, 25 में से दो इलेक्ट्रॉन आपने निकाल रखे हैं, तो आप कह सकते हो कि यहाँ पर 23, तो ये भी आइसो इलेक्ट्रॉनिक नहीं है। इसको भी चेक कर लो आप, एफ ई प्लस टू, यहाँ पर तो 24 इलेक्ट्रॉन है और कोबाल्ट के पास में कितना है बोलो, इसका 27 होता है तो इसके पास 25 है। तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक वाला केस कौन सा है बोलो, सेकंड वाला। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज के बारे में तो जनरली पूछा जाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं students, question number thirty. The main reason for larger number of oxidation state exhibit by actinoids, है ना, then the lanthanoid. देखो लेंथेनाइड बोलने का मतलब ये हो गया, लेंथेनाइड बोलने का मतलब हो गया four F five D six S, ये स्ट्रक्चर। और एक्टिनाइड बोलने का मतलब हो गया फाइव एफ सिक्स डी और सेवन एस। अपन जानते हैं एन माइनस वन डी और एन एस के बीच में एनर्जी डिफरेंस कम होगा तो तीन इलेक्ट्रॉन तो कम से कम रिलीज होंगे ही होंगे। बट इनकी है ना मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर भी प्लस थ्री है और यहाँ पर भी प्लस थ्री है। General general minimum oxidation state कौन सी होगी, प्लस थ्री। लेकिन प्लस थ्री के बाद में आपको और ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट शो करनी है तो उसमें फोर एफ का पार्टिसिपेशन का सोचना है। और यहाँ पर अगर आपको प्लस थ्री के बाद में और सोचना है तो यहाँ पर फाइव एफ इलेक्ट्रॉन्स के पार्टिसिपेशन के बारे में सोचना है। तो होता क्या है स्टूडेंट्स, फोर एफ की तुलना में फाइव एफ वाला जो न्यूक्लियस से दूर होता है इस पर अट्रैक्शन कम होता है, तो फाइव एफ के इलेक्ट्रॉन जो है वो as compare to four F more have tendency to participate in bonding, है ना। या फिर आप ये कह सकते हो कि फाइव एफ के इलेक्ट्रॉन जो है वो आबंधन में इसलिए आसानी से भाग ले सकते हैं क्योंकि फाइव एफ के इलेक्ट्रॉन जो है वो नाभिक से फोर एफ की तुलना में दुर्बलता से बंधे होते हैं, वीकली बॉन्डेड होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर फाइव एफ के इलेक्ट्रॉनों के बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करने की टेंडेंसी क्या होती है, ज्यादा as compare to that of four F. तो आप ये कह सकते हो एक्टिनाइड जो है ज्यादा संख्या में ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। तो आप ये कह सकते हो, दूसरे तरीके से कैसे बोल सकते हो कि यहाँ का बीच का जो एनर्जी डिफरेंस है और यहाँ का एनर्जी डिफरेंस है वो क्या होता है, यहाँ कम होगा। फाइव एफ और सिक्स डी के बीच का जो एनर्जी डिफरेंस है वो फोर एफ और फाइव डी की तुलना में क्या होता है, कम होता है, इसलिए फाइव एफ वाले इजीली पार्टिसिपेट कर लेते हैं। तो आपका आंसर क्या होगा, फाइव एफ एंड सिक्स डी के बीच का जो एनर्जी डिफरेंस है वो फोर एफ और फाइव डी की तुलना में क्या होता है, कम, इसलिए लेंथेनाइड की बजाय एक्टिनाइड जो है वो ज्यादा संख्या में ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। आप इसको ऐसे समझो, देखो जैसे ये वाले एलिमेंट है, ठीक है ना, ये वाले एलिमेंट है, तो यहाँ पर ये नेपच्यूनियम प्लूटोनियम तक ये प्लस सेवन तक ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर देता है, प्लस थ्री से लेकर प्लस सेवन। तो यहाँ पर देखो ज़्यादा संख्या में ऑक्सीडेशन स्टेट्स नजर आ रही है, जबकि लेंथेनाइड एलिमेंट जो है वो प्लस थ्री शो करते हैं और कभी कभार प्लस टू या प्लस फोर कुछ एलिमेंट शो कर लेते हैं। तो ज़्यादा संख्या में ऑक्सीडेशन स्टेट कौन शो करते हैं, एक्टिनाइड। और क्यों? क्योंकि फाइव एफ और सिक्स डी के मध्य का ऊर्जा अंतराल लेंथेनाइडों के फोर एफ और फाइव डी की तुलना में क्या होता है, कम होता है। चलो स्टूडेंट्स अपन नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, Question number thirty one, thirty one question अपन देखते हैं students. Among the following pairs of ions the lower oxidation state in aqueous solution is more stable than the other in. तो मतलब लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो हायर से ज़्यादा स्टेबल होनी चाहिए। अपना क्वेश्चन क्या है बेसिकली, क्वेश्चन अपना ये है कि लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट वो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट से ज़्यादा स्टेबल होनी चाहिए, ठीक है ना। ये वाला आपको आंसर करना है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ फर्स्ट के अंदर क्वेश्चन नंबर, इसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट। तो आप जानते हो कि टेल्यूरियम है ना, बोरोन, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम और थैलियम। नीचे जाने पर अगर अपन बात करें इसकी लोअर, इस ग्रुप की लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट तो कौन सी है प्लस वन, और हायर ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी है स्टूडेंट्स प्लस थ्री। अपन जानते हैं due to inert pair effect, due to inert pair effect, inert pair effect है ना, इसमें G A plus, I N plus, T L plus, lower oxidation state की स्टेबिलिटी तो बढ़ेगी और हायर की स्टेबिलिटी घटेगी, ठीक है ना। हायर की स्टेबिलिटी जो है वो घटेगी और लोअर की स्टेबिलिटी बढ़ेगी। और इसके अंदर स्टूडेंट्स एक खास बात और भी है कि वैसे तो हायर ही ज़्यादा स्टेबल होती है, लेकिन बॉटम एलिमेंट के लिए लोअर जो है वो हायर से ज़्यादा स्टेबल हो जाती है। तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट हायर से ज़्यादा स्टेबल पूछा है तो आंसर तो अपना आ गया, आंसर तो आपका कौन सा आ गया फर्स्ट। लेकिन अपन बाकी को चेक करते हैं, ठीक है ना। बाकी को अगर अपन चेक करें तो देखो इधर सी you plus और सी यू प्लस टू, भले ही इसके पास D ten configuration, D nine configuration, but due to high hydration energy, high hydration energy copper plus two more stable than aqueous solution. In aqueous, aqueous के अंदर सी यू प्लस टू काफी ज्यादा स्टेबल होता है, क्योंकि सी यू प्लस टू की स्मॉल साइज का हाइड्रेशन एनर्जी का मान क्या होगा ज्यादा, जो हाई I P को एक प्रकार से कंपनसेट कर देता है। तो इसके अंदर कौन सी ज्यादा स्टेबल होगी, हायर, ठीक है ना। वैसे आंसर तो अपने पास आ चुका है ये वाला। चलो अपन ये third option C R plus two और सी आर प्लस थ्री, देखो सी आर प्लस टू और सी आर अगर प्लस थ्री लिख दिया तो यहाँ तो थ्री डी फोर कॉन्फ़िगरेशन है और यहाँ पर थ्री डी थ्री, तो ये तो half filled T two G stable configuration है, तो ये ज़्यादा स्टेबल होगा और ये एक प्रकार से रिड्यूसिंग एजेंट का काम करता है कौन, सी आर प्लस टू, तो इसके अंदर भी हायर ज़्यादा स्टेबल है। अगर अपन बात करें वेनेडियम प्लस टू और V O two plus two की, ठीक है ना, वेनेडियम, तो देखो इधर वेनेडियम प्लस टू की अगर मैं बात करूं तो argon three D three four S two इसका वेनेडियम का कॉन्फ़िगरेशन होता है, तो वेनेडियम प्लस टू का क्या होगा थ्री डी थ्री। और अगर अपन वी ओ टू प्लस की बात करें तो इसके अंदर वेनेडियम का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आ रहा है, प्लस फाइव आ रहा है। तो वेनेडियम जो ट्रांजिशन सीरीज होती है उसके अंदर स्टार्टिंग का जो फर्स्ट हाफ है उसमें हायर ऑक्सीडेशन स्टेट काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होती है, खासकर टाइटेनियम वेनेडियम के लिए। तो यहाँ पर वेनेडियम की प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी, ज़्यादा स्टेबल होगी as compare to plus two. तो यहाँ पर आंसर जो है इसमें भी कौन सी हायर ज़्यादा स्टेबल है। तो क्वेश्चन में पूछा था कि लोअर हायर से ज़्यादा स्टेबल होनी चाहिए, तो यहाँ पर आंसर आपका कौन सा जाएगा बोलो, आंसर जाएगा आपका फर्स्ट, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन है potassium permanganate act as an oxidant in neutral, alkaline और acidic medium. The final product obtained from it in the three condition are respectively. तो पोटेशियम परमैंगनेट की अगर अपन बात करें, पोटेशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर, इसके अंदर manganese plus seven oxidation state में है, अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर है, तो ये एक बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करेगा। ये एसिडिक मीडियम के अंदर, ये न्यूट्रल मीडियम के अंदर और ये बेसिक मीडियम, तीनों के अंदर बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करता है। एसिडिक मीडियम के अंदर तो ये M N S O four यानी एम एन प्लस टू के अंदर जाता है, न्यूट्रल मीडियम के अंदर ये एम एन ओ टू के अंदर जाता है, ठीक है ना, और यहाँ पर ये K two M N O four के अंदर जाता है। इसका मतलब यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट का चेंज कितना हुआ, तो प्रोडक्ट देखो एक बार क्या क्या बन रहा है। तो पहले तो आपको पूछा है कौन सा, उदासीन, क्षारीय और अम्लीय, इस ऑर्डर में आपको आंसर बताना है। तो उदासीन के अंदर आपका आंसर जाएगा कौन सा, M N O two, M N O two, ठीक है ना। उसके बाद में क्षारीय के अंदर आपको पूछा है तो M N O four minus two species है, कौन सी है, M N O four minus two species. और इसकी अगर अपन बात करें तो M N plus two acidic medium के अंदर किस में जाएगा, तो आंसर आपका जाएगा एम एन ओ टू, है ना, M N O four minus two और एम एन प्लस टू, ठीक है ना। तो यहां पर आपका आंसर जाएगा कौन सा, उदासीन माध्यम के अंदर जाएगा कौन से में, एम एन ओ टू। तो एम एन ओ टू आपका आंसर ये हो सकता है या फिर ये हो सकता है। फिर जाएगा M N O four minus two के अंदर, तो इसमें थोड़ा बेटा टाइपिंग मिस्टेक है, है ना, बट आंसर इसमें आपके हिसाब से देख लो, इसमें दो मीडियम के अंदर मिल गया तो अपना आंसर इसमें कौन से में टिक करेंगे बोलो, थर्ड आपका आंसर होगा। बात क्लियर है क्या? वैसे एम एन प्लस थ्री यहाँ पर टाइपिंग एरर, यहाँ पर प्लस टू होना चाहिए, बट आपका सबसे Best आंसर आपका यही होगा। कैसे होगा, एम एन ओ टू आपको पता है कि न्यूट्रल मीडियम के अंदर, इधर भी देखो न्यूट्रल, एल्केलाइन और एसिडिक मीडियम, तो न्यूट्रल के अंदर एम एन ओ टू में जाएगा, ठीक है ना, और बेसिक मीडियम के अंदर M N O four minus two में जाएगा, तो आंसर आपका कौन सा होगा, थर्ड। थोड़ा सा बेटा इसमें प्लस थ्री यहाँ पर लिखा हुआ है, ये क्या होगा यहाँ पर प्लस टू, बाकी आंसर आपका कौन सा जाएगा इसमें थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, in acidic medium one mole of M N O four minus accept how many moles of electron in a redox process. तो देखो इधर अगर अम्लीय माध्यम की बात कर रहा है क्वेश्चन के अंदर, तो के एम एन ओ फोर जो है वो एक प्रकार से एसिडिक मीडियम के अंदर अपन बात कर रहे हैं, तो एच टू एस ओ फोर जो ये M N S O four plus two के अंदर जाएगा, तो यहाँ पर प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट है और यहाँ पर कौन सी है प्लस टू। तो आपको ये बोला है कि एक मोल M N O four minus जो है वो कितने मोल इलेक्ट्रॉन लेगा, तो यहाँ पर पांच इलेक्ट्रॉन, एन फैक्टर कितना आ रहा है यहाँ पर फाइव, तो आंसर कौन सा जाएगा बेटा, है ना, इसमें आंसर जाएगा आपका थर्ड।
चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं। When KMnO4 react with acidified FeSO4, तो अपन जानते हैं कि KMnO4 है और FeSO4 है। आप जानते हो कि ये तो प्लस सेवन में है और ये किसमें प्लस टू के अंदर, तो ये तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करेगा और ये किसका, रिड्यूसिंग एजेंट का। तो यहाँ पर रिएक्शन होगी कौन सी, रिडॉक्स। तो रिडॉक्स होगी तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो होता है वो खुद रिड्यूस होता है, तो FeSO4 और ये ऑक्सीडाइज होगा, तो FeSO4 is oxidize and KMnO4 is reduce. तो आंसर आपका कौन सा होगा, थर्ड। काफी सिंपल सा क्वेश्चन है, आंसर इसमें कौन सा जाएगा स्टूडेंट्स, थर्ड। चलो जी अपन बात करते हैं बेटा next question, question number 35, AgCl dissolve in a solution of NH3 but not in water. तो देखो इधर अगर मैं बात करूं AgCl, AgBr और AgI की, ठीक है ना, अगर मैं यहां पर बात करूं कि इसमें ये जो ये सारे पीपीटी हैं, प्रेसिपिटेशन है, तो अपन क्या कर सकते हैं, AgI इस पीपीटी को अगर अपने को घोलना है तो अपन अमोनिया ले सकते हैं। क्यों ले सकते हैं अमोनिया? क्योंकि अमोनिया जो है वो एक प्रकार से लोन पेयर डोनर है, और लोन पेयर डोनर है तो आप कह सकते हो कि ये लिगेंड का काम करेगा, एक्ट एज लिगेंड। और Ag जो है वो एक प्रकार से कॉम्प्लेक्स फॉर्मिंग मेटल है, तो यहाँ पर Ag NH3 का होल ट्वाइस Cl इस टाइप से एक सोल्यूबल कॉम्प्लेक्स बनेगा। तो आप ये कह सकते हो कि ये अमोनिया के अंदर सोल्यूबल है, क्यों? क्योंकि NH3 is stronger base than H2O, water की बजाय अमोनिया के अंदर, ये तो कारण नहीं है, ठीक है ना। तो आप ये कह सकते हो Ag plus form है कॉम्प्लेक्स आयन विथ NH3, तो ये कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन के कारण एक प्रकार से अमोनिया के अंदर, अमोनिया के साथ में इसकी एफिनिटी ज़्यादा है, इस कॉम्प्लेक्स की स्टेबिलिटी ज़्यादा होती है, तो इस कॉम्प्लेक्स बनाने की टेंडेंसी के कारण ये अमोनिया के अंदर ज़्यादा सोल्यूबल होता है। बात क्लियर है? अपन बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन को अपन डिस्कस करते हैं। Question number 36, in solid CuSO4.5S2 copper is coordinated to. ये काफी फेमस सा क्वेश्चन है। इसके अंदर कॉपर सल्फेट पेंटाहाइड्रेट आपको ये दे रखा है, इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं CuH2O का whole four SO four dot H two O, ठीक है ना। इसमें चार Cu plus two जो है इसको चार वाटर मॉलिक्यूल तो एक प्रकार से लोन पेयर दे रहे हैं, लोन पेयर दे रहे हैं, ठीक है ना। और ये अपने पास, ठीक है ना, सल्फेट है, और यहाँ पर ऑक्सीजन, ये वाटर जो है वो Hydrogen बॉन्डिंग शो करेगा।
ठीक है ना, Hydrogen बॉन्डिंग। तो आप ये कह सकते हो कि ये कॉपर सल्फेट पेंटाहाइड्रेट में चार वाटर मॉलिक्यूल तो अपने जो है, चार वाटर मॉलिक्यूल तो कोऑर्डिनेटेड है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड से बंधे हुए हैं, और एक वाटर मॉलिक्यूल जो है वो Hydrogen बॉन्ड से बंधा हुआ है। कौन सा वाटर मॉलिक्यूल? ये वाला, ये Hydrogen बॉन्ड से बंधा हुआ है। बात क्लियर है क्या? तो आपका क्वेश्चन में आंसर क्या होगा? कोऑर्डिनेटेड पूछा है तो फोर वाटर मॉलिक्यूल्स है ना, कितने वाटर मॉलिक्यूल्स? फोर। तो आपका आंसर इसमें कौन सा जाएगा बोलो? Next question, which one of the following oxide is ionic. होता क्या है कि डी ब्लॉक के जो ऑक्साइड है, डी ब्लॉक जो है उसके अंदर वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो होती है, वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट। और वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो होती है जैसे for example M N plus two, M N plus three, M N plus four, M N plus five, M N plus six, M N plus seven. Example देख लो आप, एग्जाम्पल अगर आप देखो जैसे M N O, M N two O three, M N O two, M N two O five, M N O three, M N two O seven. तो नीचे जाने पर ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ रही है, या फिर आप यूं कहो कि चार्ज बढ़ रहा है। चार्ज बढ़ने से पोलराइजिंग पावर बढ़ेगी, और पोलराइजिंग पावर बढ़ने से कोवलेंट कैरेक्टर बढ़ते हैं, और कोवलेंट कैरेक्टर बढ़ने का मतलब ये भी आप ले सकते हो एसिडिक कैरेक्टर बढ़ते हैं। इसका मतलब ये कह सकते हो आप कि लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर, है ना, लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर बेसिक नेचर होगा, इंटरमीडिएट के अंदर एम्फोटेरिक नेचर शो हो सकता है, और नीचे जाने पर एसिडिक कैरेक्टर शो होगा। तो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर एसिडिक नेचर होता है। तो आपका आंसर होगा which one of the following oxide is ionic. तो ये क्रोमियम अपनी प्लस सिक्स हायर में है, फॉस्फोरस अपने हायर के अंदर है, मैग्नीज अपने प्लस सेवन में है, और ये लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में यहाँ पर एमएनओ। तो आंसर कौन सा जाएगा? एमएनओ। एमएनओ जो है लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में मैग्नीज का कंपाउंड है, तो यहाँ पर कौन सा नेचर होगा बेटा? यहाँ पर आयोनिक। तो आंसर कौन सा होगा आपका? First. Next question 38, the reaction of dichromate with NaCl in concentrate H2SO4। ये क्रोमिल क्लोराइड टेस्ट है, chromyl chloride test. Chromyl chloride test जो है वो आयोनिक क्लोराइड देते हैं, आयोनिक क्लोराइड, ठीक है ना। आयोनिक क्लोराइड जैसे फॉर एग्जांपल NaCl में क्लोराइड आयनों की उपस्थिति आप इस टेस्ट से पता लगा सकते हो। इसमें सिंपल डाइक्रोमेट है आपकी H2SO4 से आपने जैसे फॉर एग्जांपल NaCl आपने लिया तो यहाँ पर एक कंपाउंड बनता है स्टूडेंट्स CrO2Cl2, जिसकी रेड वेपर बनती है। कैसी वेपर बनती है? रेड वेपर, ठीक है ना। इसका कंफर्मेटरी टेस्ट करने के लिए अपन आगे फर्दर NaOH के साथ में अपन रिएक्शन करवा सकते हैं। तो इसमें येलो कलर का सोडियम क्रोमेट बन जाता है।
और फिर अपन लेड एसीटेट के साथ में लेड क्रोमेट का पीपीटी बनता है, उससे पूरा कंफर्म हो जाता है कि हाँ इसमें क्लोराइड आयन उपस्थित है। तो पहली बात तो ये कि क्रोम, क्रोमियल क्लोराइड टेस्ट जो है स्टूडेंट्स, ये टेस्ट ऑफ क्लोराइड आयंस है, ये टेस्ट ऑफ क्लोराइड आयंस। और दूसरी बात इंपॉर्टेंट है कि ये आयोनिक क्लोराइड देते हैं। कौन से क्लोराइड देते हैं? Ionic chloride. और इसमें अपन ये कंपोनेंट्स लेते हैं, ठीक है ना। और इसमें इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि क्रोमियल क्लोराइड बनता है C R O two C L two, जो जिसकी रेड वेपर मिलती है। आगे कंफर्मेटरी टेस्ट भी अपन कर सकते हैं, बट सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि क्रोमियल क्लोराइड का आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। आंसर कौन सा जाएगा इसमें? थर्ड आंसर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट्स अपन डिस्कस करने जा रहे हैं 39, है ना। Which of the following, which oxidation state number of iron in the compound, है ना। इसके अंदर देखो, इस कंपाउंड के अंदर अपने को ऑक्सीडेशन स्टेट बतानी है, तो अपने को कंपाउंड दे रखा है F E H two O का whole five N O S O four. इसको ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स भी अपन कह सकते हैं, ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स। होता क्या है स्टूडेंट्स, अपन नाइट्रेट आयन के टेस्ट के लिए ब्राउन रिंग टेस्ट अपन पढ़ते हैं, टेस्ट ऑफ नाइट्रेट आयंस। इसमें अपन क्या करते हैं, इसके अंदर अपन एक तो फेरस सल्फेट लेते हैं, नाइट्रेट आयन प्रेजेंट है कोई ऐसा साल्ट ले लेते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये कोई साल्ट है नाइट्रेट आयन जिसमें प्रेजेंट होने की संभावना है, ठीक है ना, और अपन एच टू एस ओ फोर काम में लेते हैं। जब इनकी अपन रिएक्शन करवाते हैं तो बेसिकली यहाँ पर जो है वो प्रोडक्ट बनता है वो ये वाला बनता है, इसको अपन ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स बोलते हैं, ठीक है ना। इस ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स के अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करें तो Fe के लिए अपन कितनी लेते हैं, एक्स, और एक्स और वाटर यहाँ पर न्यूट्रल लिगेंड है, और NO पर यहाँ पर प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट होगी और SO4 पर माइनस टू, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा बोलो यहाँ पर प्लस वन, तो ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर ये आंसर जाएगा। बोलो भी बात क्लियर है। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 क्या है students, which of the following metal give hydrogen gas when heated with hot and concentrated alkali. आप जानते हो कि अब की बार अपन ने क्या बोला, एल्केली। आपको पता है मेटल जो है बेसिक नेचर की होती है तो बेस के साथ में रिएक्शन करेगी नहीं, बट एम्फोटेरिक अगर कोई मेटल है, देखो जनरली अपन ये कहते हैं कि मेटल जो है वो बेस के साथ में रिएक्शन नहीं करती, लेकिन आप जानते हो कि अगर यहाँ पर मेटल जो है वो आपकी एम्फोटेरिक है एम्फोटेरिक मेटल है तो वो बेस के साथ में रिएक्शन कर जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल आप यहाँ पर बेरिलियम की बात करो, एल्यूमिनियम की बात करो, Zn की बात करो, Sn की बात करो, Pb की बात करो, आर्सेनिक की बात करो, ये एम्फोटेरिक की नेचर की है, इसलिए आप अगर NaOH के साथ में रिएक्शन कराते हो तो यहाँ पर प्रोडक्ट बनेगा। और प्रोडक्ट क्या बनेगा, यहाँ पर सोडियम बेरिलेट बनेगा, सोडियम एल्यूमिनेट या मेटा एल्यूमिनेट बनेगा, सोडियम जिंकेट बनेगा, स्टेनेट या स्टेनाइट बन जाएगा, यहाँ पर प्लम्बेट या प्लम्बाइट बन जाएगा, है ना, यहाँ पर आर्सेनेट या आर्सेनाइट बन जाएगा। बात क्लियर है? तो एम्फोटेरिक मेटल जो है वो विशेष रूप से ध्यान रखना, जब बेस के साथ में रिएक्शन करती है तो एक कॉम्प्लेक्स बनाता है और Hydrogen गैस को रिलीज करेगा। बात क्लियर है क्या? Hydrogen गैस भी रिलीज होगी, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आंसर आपका कौन सा जाएगा बोलो, Zn। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 41। 41 में क्या पूछा है अपने को, FeSO4.7H2O, ये आपको कंपाउंड दे रखा है और किसके साथ में आइसोमॉर्फिज्म शो करेगा। आइसोमॉर्फिज्म के लिए अपन एक तो देखते हैं हाइड्रेटेड वाटर मॉलिक्यूल जो है वो सेम होने चाहिए और मेटल का चार्ज जो है वो भी क्या होना चाहिए, सेम। तो यहाँ पर देखो आपका आंसर ये वाला नहीं होगा, ये वाला भी नहीं होगा, यहाँ पर कॉमा लगाया हुआ है और यहाँ पर ZnSO4.7H2O, ये ठीक अपना आंसर जाएगा। और अब आपके अगर कंफ्यूजन अगर इसमें calcium sulphate dot seven S two इसमें हुआ है तो बेटा यहाँ पर टाइपिंग एरर है, यहाँ पर 2 होगा, ठीक है ना। और फिर भी अगर आपने इस चीज़ को समझ के आपने आंसर किया तो फर्स्ट किया होगा। बाकी कैल्शियम सल्फेट के साथ में हाइड्रेटेड वाटर मॉलिक्यूल जनरली कितने होते हैं, 2, ठीक है ना। तो इसमें आप आगे बिल्कुल इस अंडरस्टैंडिंग के साथ में ध्यान रखें चीज़ों को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं, question number 42, which element is alloyed with copper to form bronze. तो ब्रॉन्ज के अंदर बेटा एक बात हूं, कॉपर के अंदर कॉपर प्लस एसएन, इसको अपन क्या बोलते हैं, ब्रॉन्ज। तो आंसर आपका कौन सा जाएगा, थर्ड आपका आंसर जाएगा। चलो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन, most stable oxidation state of iron. तो आयरन की स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट के बारे में बात करनी है तो Fe जो है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा argon three D six four S two. तो इसके अंदर अगर अपन बात करें Fe की प्लस टू के बारे में, तो Fe plus two के पास में कौन सा कॉन्फ़िगरेशन होगा बोलो, आर्गन थ्री डी सिक्स। और Fe plus three के कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा बोलो, आर्गन थ्री डी फाइव। तो अपन जानते हैं कि यहाँ स्टेबल हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन के कारण Fe plus three जो है वो Fe plus two की तुलना में क्या होगा, ज्यादा स्टेबल होगा। तो आंसर आपका कौन सा जाएगा, ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी ज्यादा स्टेबल होगी, प्लस थ्री। चलो स्टूडेंट्स अपन नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, question number 44। Steel differ from pig iron and wrought iron in that it contain, ठीक है ना। स्टील जो है वो पिग आयरन और रोट आयरन से किस प्रकार से डिफरेंट होता है। तो देखो ब्लास्ट फर्नेस से अपन जो मॉल्टन एफई प्राप्त करते हैं, मॉल्टन एफई, मॉल्टन एफई वो तो क्या होता है, पिग आयरन।
और उसके बाद में अपन कास्टिंग के बाद में उसको स्टोर करते हैं, वो होता है है ना कास्ट आयरन। तो चाहे पिग आयरन हो, चाहे चाहे पिग आयरन हो, चाहे अपने पास cast iron, both are impure form of Fe, both are impure form of Fe. इसमें मेन इंप्योरिटी कार्बन की होगी और सूक्ष्म मात्रा में सल्फर, फास्फोरस, मैग्नीज और सिलिकॉन की इंप्योरिटीज होती है। अब इसमें बोला गया है कि अपने को स्टील के बारे में बात करनी है, तो स्टील के अंदर बेसिकली अपन क्या करते हैं, कार्बन की इंप्योरिटी को रेगुलेट करके अपन है ना स्टील बनाते हैं। एक होता है अपने पास क्या, रोट आयरन, एक अपने पास होता है रोट आयरन जो प्योरेस्ट फॉर्म होता है एफई का, एक प्रकार से रोट आयरन ये प्योरेस्ट फॉर्म होता है, इसके अंदर कार्बन की इंप्योरिटी न के बराबर। तो इनके बीच की जो कार्बन की इंप्योरिटी यहाँ पर 3 से 4% होती है और यहाँ पर काफी कम होती है। तो स्टील जो है वो एक प्रकार से कार्बन की इंप्योरिटी के मामले में इंटरमीडिएट होता है और कार्बन की इंप्योरिटी को रेगुलेट करके ही अपन स्टील बनाते हैं। तो आपका आंसर कौन सा जाएगा, कार्बन की मात्रा जो है वो दोनों के बीच में होगी, an amount of carbon intermediate between two. तो आपका आंसर इसमें कौन सा जाएगा, 4। चलो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन अपन क्वेश्चन नंबर 45 अपन डिस्कस करते हैं। 45 the most important oxidation state of copper. देखो कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो होता है argon three D ten four S one, ठीक है ना। तो अगर गैसियस स्टेट में बात करें तो आर्गन थ्री डी टेन बहुत इजीली शो करेगा क्योंकि I P one का मान क्या होगा, काफी कम। लेकिन आप जानते हो कि अगर एक्वस सॉल्यूशन की बात करें अपन तो आर्गन थ्री डी नाइन जो है ये शो होगा, लेकिन कॉपर प्लस टू का एक तो स्मॉल साइज, एक तो स्मॉल साइज और हाई हाइड्रेशन एनर्जी के कारण कॉपर प्लस जो है वो डिस्प्रपोर्शनेट डिस्प्रपोर्शनेट होगा और सी you plus two और सी यू के अंदर जाएगा। तो एक प्रकार से ये अनस्टेबल होगी और सबसे ज्यादा स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी होगी, प्लस टू। तो आंसर आपका कौन सा जाएगा, सेकंड। चलो स्टूडेंट्स अपन नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, question number 46, which metal is present in brass, bronze and German silver. इन सब के अंदर कॉपर होती है, ठीक है ना। सी यू एस एन, अभी अभी अपने ब्रॉन्ज की बात की थी, सी यू जेड एन, है ना, और यहाँ पर जर्मन सिल्वर के अंदर ये वाली, तो मतलब कॉपर तो इसके अंदर होगी होगी। आंसर आपका कौन सा, थर्ड। चलो स्टूडेंट्स अपन नेक्स्ट अपन क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 47। 47 क्वेश्चन क्या है, देखो कि the method of zone refining of metal is based on the principle of. तो जोन रिफाइनिंग के अंदर क्या कंसेप्ट होता है, ये सिलिकॉन और जर्मेनियम, सिलिकॉन और जर्मेनियम के लिए बेसिकली काम में लेते हैं अपन, सिलिकॉन और जर्मेनियम के लिए, सिलिकॉन और जर्मेनियम के लिए काम में लेते हैं। बेसिकली इसमें कंसेप्ट क्या है कि impurities, impurities are more soluble, more soluble in melt, गलित अवस्था के अंदर इम्प्योरिटी जो है वो एक प्रकार से सॉलिड की बजाय ज़्यादा सोल्यूबल होती है। तो इस कंसेप्ट पर बेस्ड अपन इस बात की बात है ना, तो greater solubility of the impurity in the molten state, तो इस बेस पर अपन इस जोन रिफाइनिंग मेथड को काम में लेते हैं। तो zone refining method specially semiconductors के लिए अपन काम में लेते हैं, हाईली प्योर्ड कंडीशन के अंदर आपको मिलते हैं। और इसमें क्या होता है, अपन जो इम्प्योर मेटल की रोड लेते हैं उसमें एक कॉइल लगी होती है, उस कॉइल कॉइल के अंडर जो मेटल का पार्ट है वो क्या होगा, मोल्टन जोन में होगा। और जैसे ही अपन कॉइल को आगे बढ़ाएंगे तो मोल्टन जोन आगे बढ़ेगा और इम्प्योरिटी जो है वो मोल्टन जोन के साथ में आगे बढ़ेगी, क्योंकि इम्प्योरिटीज are more soluble है ना इन मेल्ट। तो इस बेसिस पर आपका आंसर कौन सा जाएगा, फर्स्ट जाएगा। स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन अपन करते हैं, question number 48। Question number 48, the extraction of which of the following matter involve bessemerization. तो बेसेमराइजेशन जो है वो कौन शो करता है, तो आंसर आपका जाएगा किसमें, कॉपर। कैसे जाएगा, देखो अगर अपन बात करते हैं कॉपर की मेटलर्जिकल स्टेप्स के बारे में अपन थोड़ी सी बात करें तो सबसे पहले अपन ने क्रशिंग कर ली, ग्राइंडिंग कर ली, उसके बाद में कंसंट्रेशन आप करते हो। कंसंट्रेशन के अंदर कौन सा मेथड काम में लोगे आप, फ्रॉथ फ्लोटेशन मेथड काम में लोगे। अब फ्रॉथ फ्लोटेशन के बाद में अपन क्या करवाते हैं, रोस्टिंग। अपन रोस्टिंग करवाते हैं और रोस्टिंग के बाद में आपको मिलता है कॉपर मैट, कॉपर मैट, और इस कॉपर मैट का कंपोजिशन होता है सी you to S और एफ ई एस। फिर अपन इस कॉपर मैट को कहाँ ले जाते हैं अपन, बेसेमराइजेशन के अंदर। तो आपने बेसेमर कन्वर्टर के अंदर अपन बेसेमराइजेशन करवाते हैं। तो बेसेमराइजेशन के अंदर आपको पता है ऑटो रिडक्शन भी होगा और एफ ई एस जो इम्प्योरिटी के रूप में है वो है ना F E S I O three slag का फॉर्मेशन भी करेगा। तो बेसेमराइजेशन किस में होता है, कॉपर के अंदर। बात क्लियर है क्या? आंसर इसमें कौन सा होगा बेटा, फोर्थ होगा। चलो अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका 49, which is impure form of Fe. ये अपन बात कर ही चुके हैं कि पिग आयरन हो, ठीक है ना, और कास्ट आयरन, ये दोनों ही इम्प्योर फॉर्म है। और आपको इम्प्योर फॉर्म ही पूछा है तो आप इसमें पिग और कास्ट में से आपके कास्ट ऑप्शन दिया हुआ है, तो आंसर क्या होगा आपका, कास्ट आयरन। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट अपन क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, क्वेश्चन नंबर 50। अरेंज सीरीज, ये आपको कुछ आयंस दे रखे हैं और आपको इनको साइज के इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको रखना है। बात क्लियर है? तो देखो इधर अगर मैं बात करूं यहाँ पर स्कैडियम, एट्रियम, लेंथेनम और एक्टिनियम, तो यहाँ पर प्लस थ्री अगर स्पीसीज की मैं बात करूं तो आपको एक तो दे रखा है क्या, सीरियम, तो लेंथेनम के बाद में यहाँ स्टार्ट होगा सीरियम, ठीक है ना। एक तो सीरियम दे रखा है आपको, एक आपको लेंथेनम दे रखा है और एक प्रोमिथियम और इटरबियम। तो यहाँ से अपन आगे बढ़ेंगे ठीक है ना। तो आप ये कह सकते हो इस टाइप से इटरबियम यहां पर कहीं आएगा, तो एक आपको इटरबियम प्लस थ्री दे रखा है और एक आपको दे रखा है प्रोमीथियम प्लस थ्री, ये वाला। तो अपन जानते हैं कि इस साइड में जाने पर जेड इफेक्टिव बढ़ेगा और जेड इफेक्टिव बढ़ेगा तो साइज जो है वो घटेगी। तो सबसे ज्यादा साइज किसकी होगी, लेंथेनम की। तो ये आपका आंसर, ये दो तो गलत हो गए, लेंथेनम की ठीक है। लेंथेनम के ठीक बाद में कौन आएगा, सीरियम, तो ये सीरियम आ गया। उसके बाद में कौन आएगा, प्रोमीथियम, प्रोमीथियम आ गया। उसके बाद में कौन आएगा, इटरबियम। तो आंसर आपका कौन सा होगा, फर्स्ट आपका आंसर जाएगा स्टूडेंट्स। चलो अपन नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं students, question number 51। The number of d electron in Fe plus two is not equal to that of, तो Fe plus two है, ठीक है ना। तो देखो इधर Fe plus two जो है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन कितने हैं, थ्री डी सिक्स है। तो यहाँ पर डी इलेक्ट्रॉन के बारे में बात की तो d electrons are six, six d electrons. D electrons के बारे में आपको बात बताई है, तो यहाँ पर छह electron is not equal to that of. तो देखो इधर पी इलेक्ट्रॉन इन नियोन, तो नियोन के अंदर एक प्रकार से one s two, two s two, two p six, तो पी इलेक्ट्रॉन भी छह है, बिल्कुल इक्वल है ये तो। डी में जो छह इलेक्ट्रॉन इसके बराबरी नियोन में पी इलेक्ट्रॉन्स हैं। S electron in magnesium, magnesium का कॉन्फ़िगरेशन आप लिखते हो one s two, two s two, two p six, three s two. तो यहाँ पर देखो एस के इलेक्ट्रॉन टोटल कितने हैं, छह, तो यहाँ पर भी इक्वल आ रहा है। एफ ई में डी इलेक्ट्रॉन, तो एफ ई के अंदर एफ ई का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप लिखोगे argon three d six four s two, इससे पहले कोई डी का इलेक्ट्रॉन आया नहीं है, तो डी में छह इलेक्ट्रॉन है, बिल्कुल इसके बराबर होगा। सी एल माइनस में पी इलेक्ट्रॉन्स, तो सी एल माइनस में अगर पी इलेक्ट्रॉन्स की अगर अपन बात करें, तो सी एल माइनस में अगर अपन पी इलेक्ट्रॉन की बात करें तो सी एल माइनस का मतलब आप जान रहे होंगे इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, 18, तो one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, तो पी इलेक्ट्रॉन तो टोटल कितने हो गए स्टूडेंट्स, 12, है ना। तो आपका आंसर जो है वो इसमें not equal जाएगा, तो आंसर कौन सा होगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर 52। इसमें आपको क्या पूछा है, इसमें बेसिक नेचर के बारे में आपसे बात की, basic character of the transition metal monoxide follows the order. अपन जानते हैं कि लेफ्ट टू राइट अगर अपन जा रहे हैं, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, इस साइड में अपन जा रहे हैं। इस साइड में जाने पर आईपी जो है वो जनरली बढ़ता है इरेगुलरली, तो आईपी बढ़ेगा तो ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है basic nature, basic nature of oxide and hydroxide, oxide and hydroxide. तो इस साइड में जाने पर आईपी बढ़ता है तो बेसिक नेचर डिक्रीज होगा। तो यहाँ पर अगर इनके ऑक्साइड हैं सारे प्लस टू के अंदर अपन ने लिए, इस साइड में जाने पर बेसिक नेचर डिक्रीज होगा। तो आपको ध्यान देना इसमें आंसर कौन सा जाएगा, इसमें आंसर कौन सा जाएगा, पहला आंसर आपका जाएगा।
चलो स्टूडेंट्स अपन नेक्स्ट क्वेश्चन 53 के बारे में बात करते हैं। Atomic number of vanadium, chromium, manganese and iron are respectively 23, 24, 26. Which one of, one of these may be expected to have the highest second ionization enthalpy. तो देखो सेकंड आयोनाइजेशन एंथैल्पी की बात कर रहे हैं तो अपन एक एक इलेक्ट्रॉन तो निकाल चुके हैं और अपन और फर्दर एक इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हैं। तो देखो यहाँ पर एटॉमिक नंबर 23 दे रखा है आपको, 24 दे रखा है, 25 और 27। तो वेनेडियम दे रखा है, क्रोमियम दे रखा है, मैग्नीज दे रखा है और आयरन। इनके कॉन्फ़िगरेशन लिख लेते हैं अपन, three D three four S two, three D five four S one, three D five four S two और यहाँ पर three D six four S two. आपको पता है कि इसके अंदर पहला इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, है ना। तो I P to की बात कर रहे हैं तो पहला इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, मतलब प्लस वन से इलेक्ट्रॉन निकलेगा, और प्लस वन से इलेक्ट्रॉन अगर निकलेगा तो स्टूडेंट्स अपन ऐसा कर सकते हैं, एक इलेक्ट्रॉन अपन निकाल देते हैं, एक इलेक्ट्रॉन अपन निकाल देते हैं। तो एक इलेक्ट्रॉन निकालने पर यहाँ पर फोर एस वन बचा, यहाँ पर फोर एस वन बचा और यहाँ पर फोर एस वन। तो इसके पास स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकालना काफी मुश्किल होगा। तो इसका क्रोमियम का I P to जो है वो काफी ज्यादा होगा। आंसर आपका कौन सा जाएगा, सेकंड। चलिए स्टूडेंट अपन नेक्स्ट क्वेश्चन अपन बात करते हैं, the nuclei of tritium. Tritium के अंदर अगर अपने को बात करनी है तो वन एस थ्री होता है, ठीक है ना, वन एस थ्री। उसमें न्यूट्रॉन अपन किस टाइप से निकालते हैं, ए माइनस जेड। तो ए का मान कितना है थ्री और जेड का मान कितना है एक, तो आंसर आपका कौन सा जाएगा, सेकंड। चलो स्टूडेंट्स अपन नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। Question number 55, ordinary hydrogen at room temperature. देखो ऑर्डिनरी Hydrogen के बारे में बात कर रहा है तो ये आपको ध्यान रखने वाले पॉइंट है कि ऑर्थो Hydrogen जो है वो 75% और पैरा Hydrogen जो है वो 25% उसके अंदर होता है। ये Hydrogen वाले चैप्टर से क्वेश्चन है और उसमें ऑर्थो और पैरा का कंपोजिशन आपको रूम टेम्परेचर पर ये ध्यान रहना चाहिए। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, ठीक है ना। तो चलो अभी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं, question number 56, in which of the compound does hydrogen have an oxidation state of minus one. तो आयोनिक हाइड्राइड के अंदर अपन जानते हैं कि कैल्शियम की ई एन क्या होगी, ई एन कैल्शियम और Hydrogen में किसकी ज्यादा है, Hydrogen की। तो यहाँ पर कैल्शियम प्लस टू में है और H minus यहाँ पर आयोनिक हाइड्राइड है। ये क्या है स्टूडेंट्स, आयोनिक हाइड्राइड। तो आपका आंसर इसमें कौन सा जाएगा, फोर जाएगा। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन डिस्कस करते हैं स्टूडेंट्स 57। 57 में है कि Hydrogen गैस जब जिंक के साथ में रिएक्शन करती है, Hydrogen प्राप्त नहीं होती है जब जिंक इसके साथ में रिएक्शन करता है। तो स्टूडेंट्स अपन जानते हैं कि जिंक एक एम्फोटेरिक मेटल है। एम्फोटेरिक मेटल तो acid base, acid base and water, के साथ में Hydrogen गैस देगी। हालांकि इसमें काफ़ी कंडीशंस हैं, ठीक है ना, कि लेकिन आप एक चीज़ विशेष रूप से अपन ध्यान रखते हैं कि जो ऑक्सीडाइजिंग एसिड है, ऑक्सीडाइजिंग एसिड, ऑक्सीडाइजिंग एसिड में कौन कौन आ गया अपने पास, कंसंट्रेट H2SO4 आ गया, कंसंट्रेट HNO3 आ गया और इवन डाइल्यूट HNO3 भी, ये ऑक्सीडाइजिंग नेचर के हैं। तो अगर आप इसकी रिएक्शन मेटल से करवाते हो तो यहाँ पर जो है वो आपको Hydrogen गैस नहीं मिलती है, कोई और गैस मिलती है। जैसे H2SO4 की रिएक्शन करवाते हो तो यहाँ पर SO2 मिलेगा आपको Hydrogen की जगह पर, और यहाँ पर आपको NO2 मिलेगा, और इस केस में आपको N2O या NO की बात की जा सकती है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर पूछा गया है कि जिंक किसके साथ में Hydrogen गैस नहीं देगा, तो वाटर के साथ में देगा, NaOH के साथ में देगा, डाइल्यूट एसिड के साथ में देता ही है, और सल्फ्यूरिक एसिड यहाँ पर कंसंट्रेट दे रखा है, तो कंसंट्रेट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ में आपको कौन सी गैस मिलेगी, Hydrogen की जगह पर SO2 gas मिलेगी। तो आंसर आपका कौन सा जाएगा इसमें, थर्ड। चलो स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं, परम्यूटिड टेक्निकल नेम ऑफ। तो ये आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है परम्यूटिड के बारे में कि परम्यूटिड जो है वो हाइड्रेटेड सिलिकेट ऑफ, ठीक है ना, hydrated silicate of aluminium and sodium, इसी को अपन क्या बोलते हैं, परम्यूटिड, ठीक है ना। ये सिलिकेट ही होते हैं बेसिकली, हाइड्रेटेड होते हैं एल्यूमिनियम और सोडियम के। बात क्लियर है क्या? तो आप परम्यूटिड के बारे में ये पॉइंट जरूर ध्यान रखें। चलो स्टूडेंट्स अपन नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 59, metal which does not react with cold water but evolve hydrogen with steam. तो ये वाला जो क्वेश्चन है इसके अंदर आपको ये ध्यान रखना है कि Hydrogen वाले चैप्टर में Hydrogen फॉर्मेशन के लिए भी आपने एफई की एफई की रिएक्शन करवाई है स्टीम के साथ में। एफई की रिएक्शन वाटर के साथ में अगर करवानी है तो आपको स्टीम के रूप में लेना पड़ेगा, क्योंकि रिएक्टिविटी सीरीज के अंदर एफई क्या आता है नीचे। तो सोडियम हुआ, पोटेशियम हुआ, ठीक है ना। तो यहाँ तो पीटी तो एक प्रकार से, ठीक है ना, आप ये कह सकते हो कि which metal which does not react with cold water, platinum जो है वो वाटर के साथ में तो रिएक्ट नहीं करेगी और वहां पर Hydrogen एक प्रकार से देगी, लेकिन यहाँ पर ये अपन कह सकते हैं एफ को जो है वो स्टीम के साथ में रिएक्ट करवाना पड़ेगा। तो आंसर आपका कौन सा जाएगा बोलो, आंसर जाएगा आपका 4। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ पर एफ के साथ में स्टीम की, ये Hydrogen वाले चैप्टर में आपके रिएक्शन भी दे रखी है कि एफ एफ के ऊपर अगर अपन स्टीम अपन पास करते हैं तो वहां पर क्या बनती है, Hydrogen. नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका the structure of H2O2 solution is. तो अगर अपन H2O2 की बात करते हैं तो इसके अंदर Hydrogen जो है वो एक प्रकार से डिफरेंट एंगुलर शेप होती है, यहाँ से ये एंगुलर ओपन बुक टाइप की स्ट्रक्चर होती है और इस स्ट्रक्चर को अपन नॉन प्लानर स्ट्रक्चर बोलेंगे। बात क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following is true peroxide. तो true peroxide only S block वाले बनाते हैं, ठीक है ना, ट्रू पेरोक्साइड और सुपर ऑक्साइड भी, ठीक है ना, super oxide by S block. तो यहाँ पर ध्यान दें आप, यहाँ पर BaO2 जो है वो एस ब्लॉक का है और यहाँ पर Ba plus two और O2 minus two, इसमें पेरोक्साइड स्पीसीज प्रेजेंट है, ठीक है ना। MnO2 के अंदर ऑक्सीजन ऑक्साइड के रूप में है, ऑक्सीजन ऑक्साइड के रूप में है, ऑक्सीजन ऑक्साइड के रूप में है, और यहाँ पर जो है वो किस रूप में है, पेरोक्साइड के रूप में। तो स्टूडेंट नेक्स्ट अपन क्वेश्चन देखते हैं, question number 62, the volume of oxygen liberated from 0.68 gram of H2O2। तो इसके अंदर अपन क्या करेंगे, देखो अपन एक रिएक्शन लिख लेते हैं कि Hydrogen पेरोक्साइड जो है वो इस टाइप से डिकम्पोज होता है। तो इसका जो दो मोल है वो एक मोल यहाँ पर ऑक्सीजन दे रहा है। तो एनटीपी पर अगर अपन इसको वॉल्यूम में कन्वर्ट करें तो यहाँ पर ये कितना होगा, बाईस चार सौ एम एल, और इसको अपन वेट में कन्वर्ट करें तो 68 ग्राम, क्योंकि एक मोल का वेट कितना है 34। तो 68 gram of H two O two provide two two four zero zero M L of oxygen gas. तो एक ग्राम कितना देगा बोलो, बाईस चार सौ में अपन डिवाइड कर देंगे अपन बेटा 68 को, और पॉइंट सिक्स एट ग्राम से अपने को पूछा है तो इसको अपन आगे जाके मल्टीप्लाई कर देंगे, तो बाईस चार सौ अपॉन सिक्सटी एट और यहाँ पर पॉइंट सिक्स एट, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये कैंसिल आउट हो जाएगा, अपन इसका आंसर कितना आ जाएगा 224, तो 224 एम एल आपका इसमें आंसर जाएगा, ठीक है ना। चलो जी, सिंपल मॉल कंसेप्ट का क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं, sample of water content sodium chloride. तो देखो इधर सोडियम क्लोराइड की अगर अपन बात करें तो ये वाटर सोल्यूबल होता है, ठीक है ना, ये Na plus C L minus देगा और ये वाटर सोल्यूबल कंपाउंड है। तो बेसिकली होता क्या है, हार्ड वाटर और सॉफ्ट वाटर अपन किसको बोलते हैं, एक तो अपन बोल रहे हैं सॉफ्ट वाटर और एक बोल रहे हैं अपन हार्ड वाटर। तो ऐसा वाटर जिसके अंदर सॉफ्ट जो है वो झाग नहीं दे पाती है उसको अपन बोलते हैं, है ना, हार्ड वाटर। बेसिकली कैल्शियम और मैग्नीशियम आयनों की प्रेजेंस के कारण ऐसा होता है। होता क्या है कि सोडियम और पोटेशियम सॉफ्ट जो होती है, सोडियम पोटेशियम सोप का मतलब जैसे सोडियम स्टीरेट हो गया, सोडियम पामिटेट हो गया, मैग्नीशियम, तो लॉन्ग चेन वाले हाइड्रोकार्बन के सोडियम और पोटेशियम सॉल्ट जो होते हैं उसी को अपन बोलते हैं सोप। ये सोडियम और पोटेशियम सोप जो है ना, ये तो होती है वाटर सोल्यूबल। क्या होती है स्टूडेंट्स? Water soluble. और अगर आप वाटर के अंदर कैल्शियम मैग्नीशियम आयंस अगर प्रेजेंट है तो ये सोप जो है वो कैल्शियम सोप और पोटेशियम सोप जो है वो किस में कन्वर्ट हो जाती है, सोडियम और पोटेशियम सोप किस में कन्वर्ट हो जाती है, कैल्शियम और मैग्नीशियम। अगर ये आयन प्रेजेंट है तो ये सोप जो है वो एक प्रकार एक प्रकार से वाटर इनसॉल्युबल हो जाता है।
वाटर इनसॉल्यूबल। अगर ये कैल्शियम मैग्नीशियम आयन प्रेजेंट है तो आप ये कह सकते हो कि सोडियम सोप पोटेशियम सोप जो कैल्शियम और मैग्नीशियम सोप में कन्वर्ट हो गई, और ये एक प्रकार से वाटर इनसॉल्यूबल होने के कारण वहां पर झाग उत्पन्न नहीं होंगे। तो कुल मिलाकर बात यह है कि सोडियम आयनों की प्रेजेंस के कारण तो अपन यही कहेंगे कि वाटर कैसा है, सॉफ्ट है, ठीक है ना। आंसर कौन सा होगा, सेकंड। हार्ड वाटर अपन कब बोलते हैं, जब कैल्शियम मैग्नीशियम आयंस की प्रेजेंस की बात होती। चलो भी स्टूडेंट्स अपन नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं 64। Which one of the following the most abundant element in universe. अगर अपन अर्थ क्रस्ट की बात करें, अगर अपन अर्थ क्रस्ट की बात करें तब तो ये है, ठीक है ना, ये है अर्थ क्रस्ट की। लेकिन आपको पूछा है किसमें, in universe, in universe, universe के अंदर सबसे ज्यादा कौन है, Hydrogen, है ना, मोस्ट अबंडेंट इन यूनिवर्स। तो यूनिवर्स के लिए पूछा है तो आपका आंसर कौन सा जाएगा, Hydrogen आपका आंसर जाएगा। चलो स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन 65 के बारे में अपन बात करते हैं। Froth flotation process is used for the concentration of, तो फ्रॉथ फ्लोटेशन प्रोसेस को अपन कंसंट्रेशन किसके लिए काम में लेते हैं स्टूडेंट्स, सल्फाइड ओर के लिए। सल्फाइड ओर के लिए अपन फ्रॉथ फ्लोटेशन मेथड को काम में लेते हैं। और इसमें खास बात यह है कि जो सल्फाइड ओर होता है वो हाइड्रोफोबिक नेचर का होता है। ये किसका होता है, हाइड्रोफोबिक नेचर का। और उसके बाद में अगर अपन बात करें इम्प्योरिटीज की, ठीक है ना, इम्प्योरिटी की अपन बात करें तो वो हाइड्रोफिलिक नेचर की होती है। और जब अपन ऑयल और वाटर का अगर अपन मिक्सर लेते हैं तो होता क्या है, सल्फाइड और किस में चला जाता है, वो फ्रॉथ्स के अंदर चला जाता है, क्योंकि ऑयल है ना, ऑयल लविंग होगा, तो ऑयल के साथ में वो फ्रॉथ्स में बाहर आ गया, फिर अपन फ्रॉथ्स को अलग करते हैं, सल्फाइड और अलग हो जाता है। तो ये फ्रॉथ फ्लोटेशन मेथड आपने स्टूडेंट्स पढ़ा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं, question number 66। In metallurgy flux is a substance used to convert. देखो इधर होता क्या है कि कोई हाई मेल्टिंग पॉइंट वाली कोई इंप्योरिटी है, हाई मेल्टिंग पॉइंट, तो आप जो है वो इसको अपन मान लो ये इंप्योरिटी हो सकती है, ठीक है ना, तो आप बाहर से कोई सब्सटेंस मिलाते हो उसको अपन बोलेंगे फ्लक्स, और जो कंपाउंड बनेगा वो क्या होगा, स्लैग। तो होता क्या है, फ्लक्स अपन इसलिए मिलाते हैं ताकि ये हाई मेल्टिंग पॉइंट वाली जो चीज़ है वो लो मेल्टिंग पॉइंट वाले में कन्वर्ट हो जाए, इसको अपन बोलते हैं स्लैग। और बेसिकली इसका कंसेप्ट ये है कि अगर ये मान लो एसिडिक ऑक्साइड है, अगर ये क्या है, एसिडिक ऑक्साइड है, फॉर एग्जाम्पल ये एसिडिक ऑक्साइड की इंप्योरिटी है तो फ्लक्स के रूप में आप क्या मिलाते हो, बेसिक ऑक्साइड। और अगर मान लो कि बेसिक ऑक्साइड की इंप्योरिटी है तो अपन क्या मिलाते हैं फ्लक्स के रूप में, एसिडिक ऑक्साइड, ठीक है ना। तो ये आपस में रिएक्शन करके जो कंपाउंड बनाते हैं उसको अपन क्या बोलते हैं, स्लैग। तो अब क्वेश्चन क्या है देखो, धातुक्रम में गालक का प्रयोग किसको परिवर्तित करने के लिए करते हैं? जो नॉन फ्यूजिबल इंप्योरिटी है, अगलनीय अशुद्धि जो है उसको गलनीय पदार्थों में कन्वर्ट करने के लिए। तो आपका आंसर कौन सा होगा इसके अंदर, फर्स्ट होगा, ठीक है ना। अब अपन स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 67, कॉपर पायराइट से कॉपर के निष्कर्षण के दौरान जो प्राप्त धातुमल मुख्यतः किसका बना होता है? देखो इधर, जब अपन बात करते हैं कि अपन ने जब रोस्टिंग करवाया तो रोस्टिंग के बाद में आपको जो कॉपर और मिला वो Cu2S और FeS, जिसको अपन क्या बोलते हैं, कॉपर मैट। इसको अपन क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, कॉपर मैट। इसको फिर अपन ने बेसेमर कन्वर्टर के अंदर अपन ले गए, बेसेमर कन्वर्टर। तो बेसेमर कन्वर्टर के अंदर अपन ने क्या किया, FeS जो है वो एयर के साथ में रिएक्शन करके किसमें कन्वर्ट हुआ बोलो, FeO के अंदर। और FeO जो है वो SiO2 के साथ में रिएक्शन करता है। ये एक इम्प्योरिटी थी अपनी जो नॉन फ्यूजिबल थी, और आपने बाहर से क्या मिला रखा है इसमें, फ्लक्स। तो यहाँ पर FeSiO3 जो है इसका अपने स्लैग बनेगा, ठीक है ना। आपने क्या किया, रोस्टिंग के अंदर आपको कॉपर मैट मिला और कॉपर मैट को अपन बेसेमर कन्वर्टर में ले गए और बेसेमर कन्वर्टर में ये जो FeS है, ठीक है ना, इस FeS जो है ये है ना रोस्टिंग के बाद में ऑक्साइड बनेगा और ये ऑक्साइड जो है वो एक प्रकार से गालक के साथ में फ्लक्स के साथ में FeSiO3 बनाएगा। क्या बनाएगा, FeSiO3। चलो स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। The final step for the extraction of copper from copper pyrite. चलो अपन वही पॉइंट चल रहा है अपना। तो बेसिकली इसमें क्या हुआ कि आपने जब रोस्टिंग के बाद में Cu2S और FeS जिसको अपन बोल रहे हैं कॉपर मैट, अब इसको अपन ने जब बेसेमर कन्वर्टर के अंदर अपन ले गए, बेसेमर कन्वर्टर, तो वहां पर यहाँ इस कॉपर मैट का जो Cu2S जो है वो रिएक्शन करेगा एयर के साथ में, तो two Cu2O plus two SO two. ये रिएक्शन जो है वो एक प्रकार से पार्शियल रोस्टिंग होती है। ये ये क्या होती है, पार्शियल रोस्टिंग। पार्शियल रोस्टिंग में क्या हुआ कि एक तो अपने पास ये Cu2S जो कि अनरोस्टेड है, अनरोस्टेड, और एक Cu2O जो कि रोस्टेड और है, इनकी आपस में रिएक्शन होगी तो यहां पर क्या बनेगा, six C U plus S O two.
तो बेसेमर कन्वर्ट, कन्वर्टर के अंदर अपने कॉपर मैट डाला था, उसमें एफ ई एस का तो क्या बना, F E S I O three, जो अभी पीछे वाले क्वेश्चन में अपने बात की थी। और कॉपर मैट का जो सी यू टू एस है वो रोस्टिंग होगी, पार्शियल रोस्टिंग होगी, तो थोड़ा बहुत तो रोस्टेड और हो गया, और यहाँ पर अनरोस्टेड आपस में इनकी रिएक्शन से यहाँ पर कॉपर मिलेगा। तो फाइनल रिएक्शन जो है वो आपकी सबसे इंपॉर्टेंट जो कॉपर की मेटलर्जी में होनी है वो कौन सी होगी, जहाँ से कॉपर मिलता है अपने को, ऑप्शन नंबर सेकंड। बात क्लियर है क्या? चलो जी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। Next question, question number 69, C N minus solution use in extraction of which metal. तो स्टूडेंट्स अपने साइनाइड प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। देखो एक कंसंट्रेशन का, केमिकल कंसंट्रेशन के कुछ केमिकल मेथड्स हैं, केमिकल मेथड, और केमिकल मेथड में भी बेसिकली कौन सा, लीचिंग। लीचिंग, लीचिंग जो है वो एक प्रकार से हाइड्रोमेटलर्जी के अंतर्गत आता है, हाइड्रो मेटलर्जी के अंदर, मतलब इसमें एक्वस केमिस्ट्री यूज होती है, ठीक है ना। अब इसमें होता क्या है कि अपने पास जो नॉन कंसंट्रेटेड ओर है, नॉन कंसंट्रेटेड ओर में एक तो अपना ओर हो गया और एक अपनी इंप्योरिटी हो गई, तो अपन ऐसे रिएजेंट के साथ में रिएक्ट करवाते हैं जो और के साथ में तो वाटर सोल्यूबल कंपाउंड बनाए, क्या बनाए, वाटर सोल्यूबल कंपाउंड, और इंप्योरिटीज जो है वो क्या हो बोलो, इनसोल्यूबल, इनसोल्यूबल, ठीक है ना। तो इसको अपन लीचिंग बोलते हैं। लीचिंग के अंदर अब बेसिकली इसमें होता क्या है, देखो इधर, अगर मैं आपको ये कहता हूं कि लीचिंग के एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के रूप में ले रहा हूं मैं cyanide process, cyanide process, cyanide process जो है वो एजी या फिर एयू के लिए काम में लेते हैं। इसमें अपन NaCN या फिर KCN काम में ले सकते हैं, क्योंकि अपने को पता है कि Ag और AU जो है वो कॉम्प्लेक्स फॉर्मिंग मेटल है जो साइनाइड के साथ में कॉम्प्लेक्स बनाएंगे, और ये कॉम्प्लेक्स जो है वो मैं M लिख देता हूँ, Ag और AU के लिए M, तो MCN का होल ट्वाइस माइनस वन, ठीक है ना। और फिर फर्स्ट स्टेप तो होगा वाटर सोल्यूबल कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन, फर्स्ट तो होगा वाटर सोल्यूबल कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन, और दूसरा होगा metal displacement step, metal displacement. तो यहाँ पर जैसे Zn से अपन मेटल को डिस्प्लेस करवा सकते हैं, तो ZnCN4 minus two, और यहाँ पर मेटल जो है वो, ठीक है ना, यहाँ पर मेटल जो है वो अलग हो जाएगी। तो CN minus जो है वो कॉम्प्लेक्स फॉर्मिंग प्रिंसिपल के बेस पर अपन जो है एक्सट्रैक्शन Ag के एक्सट्रैक्शन के अंदर अपन काम में लेते हैं। इसका पूरा नाम क्या है मेथड का, Make Arthur Forest cyanide process, जो एक लीचिंग है और केमिकल कंसंट्रेशन का एक पॉइंट है। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं, question number 70, electrometallurgical process use to extract. तो देखो highly positive, highly electropositive metals जो होती हैं, उनका एसआरपी काफ़ी कम होता है, मतलब रिड्यूस होने की टेंडेंसी काफ़ी कम होती है, तो वहाँ पर इलेक्ट्रिकल एनर्जी काम में लेते हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी। और इलेक्ट्रिकल एनर्जी जहाँ पर यूज होती हो उसको अपन बोलते हैं इलेक्ट्रोमेटलर्जी। क्या बोलते हैं अपन उसको? इलेक्ट्रोमेटलर्जी। तो आपका आंसर यहाँ पर कौन सा जाएगा बोलो? इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल अपने पास कौन कौन है यहाँ पर? सोडियम। तो सोडियम के लिए अपन काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल है, ठीक है ना, तो अपन कह सकते हैं इसके लिए अपन इलेक्ट्रोमेटलर्जी काम में लेंगे। बात क्लियर, डाउन प्रोसेस अपन काम में लेते हैं। Next question, question number 71, in blast furnace iron oxide is reduced by. देखो ब्लास्ट फर्नेस के अंदर होता क्या है बेसिकली, अपन बाहर से क्या क्या काम में लेते हैं। एक तो अपन और लेते हैं काम में, ठीक है ना, जैसे F E two O three हो गया, और रिड्यूसिंग एजेंट के रूप में आप यहाँ पर कोक कार्बन काम में लेते हो, और इसमें फ्लक्स के रूप में आप क्या काम में लेते हो, कैल्शियम कार्बोनेट। लेकिन कार्बन का यहाँ पर कंबशन होता है तो बनता है सी ओ टू, और सी ओ टू फिर कार्बन के साथ में सी ओ, ये गैसें जो ऊपर की ओर जाती है, तो ये वाला जो जोन है जिसको अपन रिडक्शन जोन बोलते हैं, क्या बोलते हैं? Reduction zone. यहाँ पर रिडक्शन बेसिकली किसके द्वारा होता है? कार्बन मोनोक्साइड के द्वारा। F E two O three जो है वो पहले कार्बन मोनोक्साइड के साथ में रिएक्शन करके F E three O four बनाएगा, और फिर ये F E three O four जो है वो कार्बन मोनोक्साइड के द्वारा रिड्यूस होकर एफ ई ओ बनाएगा, और फिर ये जो एफ ई ओ है वो सी ओ के द्वारा रिड्यूस होकर F E plus C O two में, और ये एफ ई जो है वो मोल्टन एफ ई के रूप में आपको नीचे मिलता है। कुल मिलाकर बात यह है कि अपन ने चार्ज के रूप में तो कोक कार्बन लिया है, पर बेसिकली यहाँ पर रिडक्शन किसके द्वारा हो रहा है, है ना, कार्बन मोनोक्साइड के द्वारा हो रहा है। तो अपन नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं students, question number seven two, aluminothermite process aluminium used as. Aluminium जो है वो अपन रिड्यूसिंग एजेंट के रूप में काम में लेते हैं। जनरली डी ब्लॉक की जो मेटल्स हैं वो लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव हैं। जनरली जो डी ब्लॉक की मेटल्स हैं जनरली, है ना, reduce by carbon, reduce by carbon, क्योंकि ये लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव है तो अपन जो है वो पायरोमेटलर्जी मतलब अपन हीट काम में लेके करते हैं। लेकिन जो high melting point, high melting point वाले जैसे C R two O three हो गया, टी आई ओ टू हो गया, एम एन ओ टू हो गया, इनका मेल्टिंग पॉइंट इतना ज़्यादा है कि इनको कार्बन के द्वारा, कोक कार्बन के द्वारा अगर आप रिड्यूस करना चाहो तो यहाँ पर नहीं होगा, क्योंकि ऑक्सीजन की एफिनिटी कार्बन की तुलना में मेटल के साथ में ज़्यादा है, ठीक है ना। या फिर आप ये कह सकते हो इसके डिकम्पोजिशन का डेल्टा जी का जो पॉजिटिव मान है वो कार्बन अपने ऑक्साइड फॉर्मेशन के द्वारा डेल्टा जी का नेगेटिव मान इतना ज़्यादा नहीं कि कंपनसेट कर दे। तो अपन बेसिकली यहाँ पर क्या काम में लेते हैं बोलो, यहाँ पर अपन काम में लेते हैं एल्यूमिनियम।
अगर जैसे फॉर एग्जांपल मैं इस C R two O three की बात करूं तो एल्यूमिनियम इसका डिकम्पोजिशन अगर मैं करूं, इसका डिकम्पोजिशन का जो डेल्टा जी का मान जो पॉजिटिव होगा तो एल्यूमिनियम अपना ऑक्साइड बनाएगा A L two O three, तो यहाँ पर डेल्टा जी का क्या मान होगा, नेगेटिव, तो ये इससे मैग्नीट्यूड में क्या होगा, ज़्यादा। इसका मतलब ये है कि ये इसके लिए रिड्यूसिंग एजेंट के रूप में अपन काम में ले सकते हैं। थर्माइट प्रोसेस का पॉइंट है। कुल मिलाकर बात यह है कि अपन एल्यूमिनियम जो है वो रिड्यूसिंग एजेंट के रूप में काम में लेते हैं, अपचायक के रूप में काम में लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं question number 73। Aluminium is produced on a large scale by electrolysis of alumina dissolved in fused cryolite and a little fluorspar. These two electrolyte, cryolite and fluorspar, are respectively. इनमें सिंपल आपको फॉर्मूला पूछा है कि क्रायोलाइट कौन सा होता है और फ्लोरोस्पार कौन सा होता है। तो क्रायोलाइट तो कौन सा होगा, Na3AlF6, और फ्लोरोस्पार कौन सा होता है स्टूडेंट, CaF2, ठीक है ना। तो ये हॉल हेरोल्ड प्रोसेस से रिलेटेड क्वेश्चन है जिसके अंदर आपको ये गालक के रूप में अपन फ्लक्स के रूप में काम में लेते हैं। Al2O3 का मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी ज़्यादा होता है और कोवलेंट कैरेक्टर भी होता है, तो आयोनाइजेशन भी इतना इजीली नहीं होता है। तो अपन बाहर से इसमें क्रायोलाइट और फ्लोरोस्पार मिलाते हैं जिसकी प्रेजेंस में मिक्सर का मेल्टिंग पॉइंट भी कम हो जाता है और कंडक्टिविटी भी बढ़ती है। चलो अपन नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात कर रहे हैं। Question number 74, Zone refining is use for the purification of, है ना, जर्मेनियम। सेमीकंडक्टर के लिए सेमीकंडक्टर मेटल जो है ना, सेमीकंडक्टर जो है जैसे सिलिकॉन हुआ, जर्मेनियम हुआ, ठीक है ना, इनके लिए प्यूरिफिकेशन की सबसे Best मेथड कौन है, जोन रिफाइनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं last 74, gold is extracted by hydrometallurgical process based on its property complex forming to form complex which are to form complex which are water soluble, ठीक है ना। अभी अभी अपने बात की थी कि एजी और एयू के लिए अपन साइनाइड प्रोसेस काम में लेते हैं और उसका कंसेप्ट ये है कि वो कॉम्प्लेक्स फॉर्मिंग टेंडेंसी रखते हैं, इसलिए ऐसा अपन सूटेबल कोई रिएजेंट लेते हैं जो वाटर सोल्यूबल कॉम्प्लेक्स बनाए और उस वाटर सोल्यूबल को अपन छान कर अपन अलग कर सकते हैं और उसके बाद में मेटल डिस्प्लेसमेंट के द्वारा वापस से मेटल को अपन डिस्प्लेस कर सकते हैं। तो आंसर इसमें कौन सा जाएगा, थर्ड आपका आंसर जाएगा, ठीक है ना, थर्ड आंसर। तो ये स्टूडेंट्स आपका कंप्लीट पेपर था, उम्मीद है आपका अच्छा गया होगा। और एक क्वेश्चन में जो टाइपिंग एरर है उसके कारण आप उसका कोई दिक्कत आपको होगी नहीं, ठीक है ना। और इसमें कोई क्वेश्चन गलत हुए हैं तो आप उनको आप थोड़ा वापस एक बार टॉपिक्स को आप चेक करें, ठीक है ना। Thank you.